हेलो स्टूडेंट, मैं आप लोगों का Sanjeev Pandey Unacademy के Let's Crack UPSC CSE Hindi के चैनल पर आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आप लोगों को एक अग्रिम सूचना आज दे दूं कि हम लोग आज की क्लास से पूर्व आधुनिक भारत की एनसीईआरटी के रूप में हमारे अतीत कक्षा आठ की एनसीईआरटी का अध्ययन किया। अब आधुनिक भारत के एनसीईआरटी के बाद में हम लोग थोड़ा पीछे लौट रहे हैं और मध्यकालीन भारतीय इतिहास की एनसीईआरटी का अध्ययन करेंगे। हमारे अतीत कक्षा सात की एनसीईआरटी का हम लोग अध्ययन करेंगे। यह भी अध्ययन जिस तरीके से आप लोगों के बीच में आधुनिक भारत की एनसीईआरटी का था, उसी तरीके से यह अध्ययन भी सार्वभौमिक अध्ययन होगा। हालांकि इस एनसीईआरटी को अभी तक मुख्यतया इस चैनल पर कुछ लोगों ने पढ़ाया है, लेकिन काफ़ी दिन हो गए। तो आइए हम लोग अनअकैडमी के बारे में कुछ आधारभूत बातों को जानते हैं, उसके बाद में सीधे हम लोग आज की क्लास पर आ जाते हैं। अनअकैडमी देश का सबसे बड़ा ऑनलाइन चैनल है। यहाँ पर सब्सक्रिप्शंस लेने पे आपको क्या-क्या सुविधाएं मिलती हैं, सबसे पहले हम लोग इस बात को जान लेते हैं। तो यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे आप लोगों को डेली लाइव क्लासेस की सुविधा मिलती है और लाइव क्लासेस के माध्यम से जो भी सिलेबस है यूपीएससी का उसका डिस्कशन किया जाता है और जो भी आपके डाउट्स होते हैं उनका आंसर दिया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में सारे कोर्स अवेलेबल हैं। शेड्यूल भी यहाँ पे आप लोगों को स्ट्रक्चर्ड ही मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे आप लोगों को लाइव टेस्ट और क्विज की सुविधा मिलती है, अनलिमिटेड एक्सेस की भी सुविधा मिलती है। ये चार आधारभूत सुविधाएं। इसके अलावा यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे देश के बड़े-बड़े विशेषज्ञ जैसे मृणाल पटेल जी, रोमन सैनी जी, इनका मार्गदर्शन मिलेगा। अन्य लोग भी इसमें शामिल हैं, मैं भी इसी में शामिल हूँ, तो हमारा भी दोस्तों आप लोगों को मार्गदर्शन मिलता रहेगा। आप लोग हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, Unacademy history by Sanjeev Pandey के नाम से सर्च करें, वहां पे मैं मिलूंगा, बहुत सारे स्टूडेंट उसमें हैं, आप लोग भी उसको ज्वाइन करें। वहां पे समय समय पे पीडीएफ आपको मिलता रहता है या यूपीएससी के परिप्रेक्ष्य में जो जानकारियां अग्रिम होती हैं वह हमारे द्वारा प्रदान की जाती हैं। इसके अलावा यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे यूपीएससी पीटी, यूपीएससी मुख्य परीक्षा, यूपीएससी ऑप्शनल पेपर का अध्ययन तो करवाया ही जाता है, एनसीईआरटी का अध्ययन करवाया जाता है, करंट अफेयर्स यानी समसामयिकी का अध्ययन करवाया जाता है। आप लोग यूपीएससी की तैयारी कैसे करें यह भी बताया जाता है।
यहाँ पे दो तरीके का सब्सक्रिप्शंस है। इस सब्सक्रिप्शंस के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे प्लस कोर्स का सब्सक्रिप्शंस है और आइकोनिक कोर्स का सब्सक्रिप्शंस है। दोनों ऑप्शन, दोनों सामान्य अध्ययन के परिप्रेक्ष्य में है। इसमें आप लोग अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से अनअकैडमी के लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर लें। फलतः आपको मोबाइल में ही गेट सब्सक्रिप्शंस का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आप लोगों को प्लस कोर्स के बारे में मैं आपको बता दूं, ये छः महीने के रूप में, बारह महीने, चौबीस महीने और छत्तीस महीने के रूप में मौजूद है। यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे तो हैव ए रेफरल कोड का आप लोगों को ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे रेफरल कोड में आप लोग S A N J double E B का प्रयोग करें। ये हमारा रेफरल कोड है। इसका प्रयोग करने से आपको ये जो प्लस कोर्स की फी है इसमें दस प्रतिशत की छूट यहाँ पे मिलेगी। इसी तरीके से अप्लाई करें। इसके अलावा हम लोग आइकोनिक कोर्स की बात करते हैं। यहाँ का भी सब्सक्रिप्शन इसी तरीके से आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ 12 महीने, 24 महीने और 36 महीने का सब्सक्रिप्शन आप लोगों के बीच में है। इसमें भी आप लोग हमारे referral code S A N J double E B का प्रयोग करें। ऐसा करने पे यहाँ भी आपको इस फी में 10 प्रतिशत की छूट मिलेगी। आगे बढ़ते हैं, हम लोग कुछ अन्य बातों को जानते हैं। अनअकैडमी समय समय पर एक कॉम्बैट सीरीज को आप लोगों के बीच में लाती है। यह जो इस बार की कॉम्बैट सीरीज है यह 14 फरवरी और 28 फरवरी को 11 बजे हो रही है। इसमें आप लोग शामिल हो सकते हैं। शामिल होने पे अगर आप लोग इसमें अच्छा प्रयास करते हैं तो आपको रैंक मिलती है एक से तीन, चार से दस, ग्यारह से पचास, इक्यावन से पाँच सौ। इस रैंक के माध्यम से आपको अनअकैडमी की तरीके से, अनअकैडमी की तरफ से तमाम सारे गिफ्ट दिए जाते हैं। यह अनअकैडमी के कोर्स के रूप में भी होता है, अन्य यहाँ पे गिफ्ट भी होता है। इसके अलावा अनअकैडमी ने कई बैचों को प्रारंभ किया हुआ है 12 फरवरी से, इसे आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे एक साल का सामान्य अध्ययन का बैच भी है, एनसीईआरटी का बैच भी है और कंप्लीट दो ईयर का जीएस का भी बैच है। इन सभी बैचों को आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। आइए हम लोग पहुंचते हैं आज की अपनी क्लास पर और इसका अध्ययन प्रारंभ करते हैं। बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्लास है आज की। आज हम लोग सामाजिक विज्ञान की हमारे अतीत कक्षा आठ की पुस्तक का अध्ययन करेंगे। यह है आपके सामने है कक्षा सात की इतिहास की पाठ्य पुस्तक है।
इसी का हम लोग अध्ययन करेंगे। अब आप लोग तैयार हो जाइए पूरी तरीके से, पूरी तरीके से जोश को बनाए रखना है, उत्साह को बनाए रखना है आज की क्लास में। यह महत्वपूर्ण क्लास है, खास करके जो यूपीएससी 2021 की प्रारंभिक परीक्षा है, उस परीक्षा को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे इस एनसीईआरटी का कोर्स आप लोगों के बीच में कंप्लीट करवाया जाता है। ऐसा नहीं है कि जो ये पढ़ाया जाएगा ये 2022, 23, 24, 25 के एग्जाम के लिए उपयोगी नहीं होगा। भाई सिलेबस तो वही रहेगा, एनसीईआरटी तो वही रहेगी। तो चाहे वो नए बच्चे हों, चाहे पुराने बच्चे हों, और चाहे इस बार एग्जाम में शामिल हो रहे बच, हो रहे बच्चे हों, इन सभी लोगों को फायदा मिलने वाला है इस एनसीईआरटी से, क्योंकि इस एनसीईआरटी का अध्ययन हम लोग सार्वभौमिक रूप से करेंगे। अब इसमें आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं, पहुंचते हैं यहाँ की टाइटल को देखते हैं, क्या क्या इसमें कौन कौन से अध्याय हैं, कौन कौन से टॉपिक हैं जिसका अध्ययन हम लोगों को करना है। पहले उसके बारे में हम लोग देख लेंगे, उसके बाद में पहले टॉपिक पर हम लोग आ जाएंगे और अध्ययन आज का प्रारंभ करेंगे। तो आइए देखते हैं इसके टॉपिक पे, टॉपिक के बारे में क्या क्या इसके टॉपिक हैं आप लोगों के बीच में। तो एक तरीके से इसमें कुल दस अध्याय हैं। कितने अध्याय हैं? कुल दस अध्याय हैं। इन्हीं का हम लोग अध्ययन करेंगे। कुल कितने अध्याय हैं? दस अध्याय हैं। एक एक अध्याय के बारे में हम लोग जानते हैं, एक एक अध्याय के बारे में हम लोग जानते हैं कि किसमें किन बातों का हम लोग अध्ययन करेंगे। उसके बाद में पहले अध्याय को हम लोग देखेंगे, पहले अध्याय में क्या क्या खास बातें हैं, इसका अध्ययन हम लोग करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देखिए, हजारों वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल करेंगे। यानी एक तरीके से आप लोगों ने प्राचीन भारत के इतिहास का अध्ययन कर लिया है इस मध्यकालीन भारतीय इतिहास के पूर्व। अब इस समय जो परिवर्तन हुआ उसका अध्ययन हम लोग इस मध्यकालीन भारतीय इतिहास की एनसीईआरटी में पहले अध्याय में करेंगे। कैसा परिवर्तन हुआ समाज के क्षेत्र में, राजनीति के क्षेत्र में, प्रशासन के क्षेत्र में, संस्कृति के क्षेत्र में। इसके बाद में दूसरे अध्याय में हम लोग नए नए राजा और उनके राज्य का अध्ययन करेंगे।
जो पूर्व मध्यकाल में या मध्यकाल में प्राचीन भारत के बाद में कुछ नवीन राजाओं के राज्य की स्थापना हुई, तो किस किस क्षेत्र में वो राजा स्थापित हुए, उन राजा का नाम क्या है, उनके वंश का नाम क्या है, उनके राज्य की प्रकृति क्या है, उनके राज्य का स्वरूप क्या है, इसका अध्ययन हम लोग दूसरे अध्याय में करेंगे। इसके अलावा हम लोग तीसरे अध्याय में <clears throat> दिल्ली के सुल्तानों का अध्ययन करेंगे। तीसरे अध्याय में दिल्ली के सुल्तानों का अध्ययन करेंगे। दिल्ली के सुल्तानों में हम लोग करीब करीब 50 सुल्तानों का अध्ययन करेंगे। दिल्ली के सुल्तानों में सबसे पहले हम लोग गुलाम वंश के इतिहास को पढ़ेंगे, गुलाम वंश या दास वंश के इतिहास को पढ़ेंगे। इसी को मामलूक वंश के नाम से जाना गया। इसमें कुल 11 शासकों के इतिहास का अध्ययन करेंगे। तो पहला शासक कौन है दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश का, कौन बताएगा? तो पहला शासक है कुतुबुद्दीन ऐबक। इसका शाब्दिक अर्थ क्या है? चंद्रमा का देवता। और अंतिम शासक कौन है गुलाम वंश का? तो अंतिम शासक है कै खुसरो। इसका भी हम लोग अध्ययन करेंगे। इसके बीच में जो नौ शासक हैं उनका भी अध्ययन करेंगे। इसी में बलबन आपको मिलेगा, इसी में इल्तुतमिश में आपको मिलेगा, इसी में रजिया आपको मिलेगी। देखेंगे कि गुलाम वंश के शासन की प्रकृति क्या है, इन्होंने किस तरीके से दिल्ली सल्तनत को भारत में स्थापित किया और क्या क्या सांस्कृतिक विकास हुए। दिल्ली सल्तनत के इतिहास में जो दूसरा है वह खिलजी वंश का इतिहास है। तो पहला आप लोगों ने देखा क्या, गुलाम वंश के इतिहास को। दूसरा है खिलजी वंश का इतिहास, खिलजी वंश का इतिहास। और खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी? तो खिलजी वंश की स्थापना जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने की थी। उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी शासक बना। इसके अलावा कई अन्य छोटे छोटे शासक हैं, उनका भी अध्ययन करेंगे। इसके बाद में हम लोग इसी में तीसरे वंश के रूप में तुगलक वंश के इतिहास का अध्ययन करेंगे। तुगलक वंश के इतिहास का अध्ययन करेंगे। तुगलक वंश की स्थापना गयासुद्दीन तुगलक ने की, फिर मोहम्मद बिन तुगलक, फिर फिरोज शाह तुगलक, फिर अन्य शासक आए, उनका भी अध्ययन करेंगे। इसके बाद में चौथे वंश के रूप में हम लोग सैयद वंश का अध्ययन करेंगे। सैयद वंश का अध्ययन करेंगे। सैयद वंश एक तरीके से दिल्ली सल्तनत का सबसे कमजोर वंश है। इनके शासकों में जो मुबारक शाह हैं, मोहम्मद शाह हैं, उनका भी हम लोग अध्ययन करेंगे। इसके बाद में जो अंतिम वंश है उसका नाम है लोदी वंश। तो लोदी वंश के शासकों में कुल तीन शासक ही हैं, उन तीन शासकों का हम लोग अध्ययन करेंगे। लोदी वंश का जो संस्थापक है वो बहलोल लोदी है, जो दूसरा शासक है वो सिकंदर लोदी है, जो तीसरा शासक है वो इब्राहिम लोदी है। तो इस तरीके से दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों का हम लोग अध्ययन करेंगे। आगे बढ़ेंगे।
और चौथी टाइटल के रूप में इसमें हम लोग मुगल साम्राज्य का अध्ययन करेंगे। मुगल साम्राज्य का अध्ययन करेंगे। ये है आपका मुगल साम्राज्य है। तो मुगल साम्राज्य में अगर आप लोग देखें तो हम लोग करीब करीब सत्रह शासकों का अध्ययन करेंगे। एक दो नहीं, सत्रह शासक हैं इसमें। सत्रह शासक में आप लोगों ने देखा होगा कि बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना भारत में की थी। इसके बाद इसका पुत्र हुमायूं शासक बना था। तो इस हुमायूं के इतिहास को देखेंगे, बाबर के इतिहास को देखेंगे। इसके बाद में हुमायूं के बाद में जो शासक आया था वो इसका पुत्र शासक बना था और इसका नाम था अकबर। तीन शासक ये महत्वपूर्ण हो गए। जो चौथा शासक है इसमें वह जहांगीर है। जहां का मतलब होता है जहां, यानी विश्वगीर का मतलब होता है विजेता, यानी इसका शाब्दिक अर्थ हुआ विश्व विजेता। इसके बाद में जहांगीर के बाद में इसका पुत्र शासक बना जिसका नाम था शाहजहां। इसका हम लोग अध्ययन करेंगे। ये पांच शासक महत्वपूर्ण हो गए। एक अन्य महत्वपूर्ण शासक और है जिसका नाम है औरंगजेब। ये शाहजहां का पुत्र है। यह शासक बनता है उत्तराधिकार के युद्ध द्वारा इसको सत्ता प्राप्त होती है। इसके बाद में औरंगजेब के बाद में उत्तरकालीन मुगल बादशाहों का युग शुरू होता है। उन उत्तरकालीन मुगल बादशाहों में हम लोग बारह उत्तरकालीन मुगल बादशाहों का भी अध्ययन करेंगे। इसमें जैसे जो पहला बादशाह है वह मुअज्जम है। मुअज्जम शाह आलम प्रथम या बहादुर शाह प्रथम के नाम से बादशाह बनता है। उसके बाद में जो दूसरा बादशाह है मुअज्जम के बाद में या बहादुर शाह के बाद में वो जहांदर शाह है। जहांदर शाह के बाद में फर्रुख सियर आता है। फर्रुख सियर के बाद में रफ़ी उद दर्जात आता है। रफ़ी उद दर्जात के बाद में रफ़ी उद्दौला आता है। रफ़ी उद्दौला के बाद में मोहम्मद शाह आता है। फिर अहमद शाह आता है। फिर आलमगीर द्वितीय आता है। फिर शाहजहां तृतीय आता है। फिर अकबर द्वितीय आता है। और फिर अंतिम मुगल बादशाह आता है कौन? बहादुर शाह द्वितीय या जफर। तो इनका भी अध्ययन हम लोग करेंगे जो बारह उत्तरकालीन मुगल शासक हैं। इसके अलावा ये जो शासक हैं मध्यकालीन भारत के, इनकी संस्कृति क्या है, इन्होंने स्थापत्य के क्षेत्र में कैसे कैसे स्मारकों का निर्माण करवाया, इमारतों का निर्माण करवाया, मीनारों का निर्माण करवाया, स्तंभों का निर्माण करवाया, मकबरों का निर्माण करवाया, किलों का निर्माण करवाया। ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये एक तरीके से जो कला एवं संस्कृति का पार्ट है वो इसमें शामिल है। ये बहुत उपयोगी एनसीईआरटी है, बहुत महत्वपूर्ण एनसीईआरटी है मध्यकालीन भारत की। इसके अलावा इस काल में जो नगर हैं, जैसे विभिन्न प्रकार के नगरों का विकास हुआ। दिल्ली में जैसे फिरोज शाह कोटला का निर्माण हुआ, श्रीनगर, नेपाल के आसपास में तमाम सारे शहरों का निर्माण हुआ। भारत में जो बाउंड्री है, जो सीमाएं हैं, इसके अलावा अन्य क्षेत्रों में भी कई नवीन नगरों और शहरों का विकास हुआ। जैसे अकबर ने फतेहपुर सीकरी की स्थापना की, राजधानी बनाया। जैसे दीन पनाह नगर, जहां पनाह नगर, ये सब नए नए आपको नगर मिलेंगे, इसको हम लोग पढ़ेंगे। इस काल में जो व्यापारी हैं उनकी क्या स्थिति रही, वो कैसे कैसे व्यापार कर रहे हैं, स्थलीय व्यापार क्या था, समुद्री व्यापार कैसे था। इसके अलावा इस काल के जो शिल्पी हैं, शिल्पी यानी बुनकर हैं, यानी जो घरेलू उद्योगों में लोग लगे हुए हैं, वो कैसे कैसे लोग हैं, उनका उद्योग क्या क्या है, किस क्षेत्र में उनके उद्योगों का विकास हुआ है, इसका भी अध्ययन करेंगे हम लोग। इसके अलावा इस काल की प्रमुख जनजातियों का अध्ययन करेंगे। जनजातियों के अलावा जो खाना बदोश यानी जो घुमक्कड़ी लोग हैं वो भारत में आए और भारत में आके बस गए, तो कौन कौन वो लोग हैं जो भारत में आए और आके बसे। इसके अलावा ये आपका सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है ईश्वर से अनुराग। कितना साइलेंट फॉर्म में यह टाइटल है। अब इसको आप लोगों को देखने से यह पता नहीं चल पा रहा होगा कि इसमें हम किस बात का अध्ययन करेंगे। कोई बताए कि इसमें हम किस बात का अध्ययन करेंगे? टाइटल से पता ही नहीं चल पा रहा है कि इसमें हम किस बात का अध्ययन करेंगे। तो इस टाइटल से आप लोग समझिए कि इसमें हम लोग इसमें हम लोग ईश्वर से अनुराग, अनुराग का मतलब क्या होता है? ईश्वर से प्रेम। तो ईश्वर से कौन प्रेम जता रहा है? जो भक्ति आंदोलन से संबंधित लोग हैं। भक्ति आंदोलन में जो पूर्व मध्यकाल में भक्ति आंदोलन की विचारधारा भारत में बह रही है, जो नयनारों की विचारधारा बह रही है, जो आलवारों की विचारधारा बह रही है, जो शैव और वैष्णव की विचारधारा है, उसके बाद में पूरी तरीके से मध्यकालीन भारत में तमाम सारे नवीन धर्म और संप्रदायों की स्थापना हुई, उसके अध्ययन को हम लोग करेंगे। इसी में सूफी संतों के अध्ययन को करेंगे। बहुत सारे मध्यकालीन भारत में सूफी संत हुए। सूफी संतों में जैसे मोइनुद्दीन चिश्ती हुए, जैसे शेख सलीम चिश्ती हुए, जैसे नक्शबंदी सिलसिला आया, तो सिलसिला क्या है और किस सिलसिला में कौन कौन से संत हुए, कौन सबसे ज्यादा शक्तिशाली रहा, कौन संगीत को मानता है, कौन संगीत को इनकार करता है, इसको हम लोग पढ़ेंगे। और इस काल में जो हिंदू धर्म से संबंधित तमाम भक्ति आंदोलन चले थे, चाहे वो महाराष्ट्र के क्षेत्र में हो, चाहे मध्य भारत में हो, चाहे वो तुकाराम हो, चाहे एकनाथ हो, चाहे वो नामदास हो, चाहे वो शंकराचार्य हो, रामानुजाचार्य हो, इन सब का अध्ययन हम लोग इसी में करेंगे। इसके अलावा क्षेत्रीय संस्कृतियों का निर्माण, जब दिल्ली सल्तनत के शासक राज्य कर रहे थे या मुगल भारत के महत्वपूर्ण शासक राज्य कर रहे थे, तो इसी समय आप लोगों ने देखा होगा कि समय पाकर जब कोई कमजोर शासक था तो इनके जो सामंत होते थे या इनके अधीन जो सूबेदार होते थे वो इनके खिलाफ विद्रोह कर देते थे और विद्रोह करके स्वतंत्र राज की स्थापना कर लेते थे। अब स्वतंत्र राज की जब स्थापना ये कर लेते थे तो इनके यहाँ कई प्रकार की क्षेत्रीय संस्कृतियों का विकास हुआ, जैसे जौनपुर है आपका, जैसे बंगाल है, जैसे हैदराबाद है, जैसे अवध है। इन क्षेत्रों में नवीन प्रकार की संस्कृतियों का विकास हुआ, इसका अध्ययन हम लोग करेंगे। और आखिरी और सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक, अब ये देखो, ये जो एनसीईआरटी का दसवां टाइटल आप लोगों के बीच में है, ये सीधे मुख्य परीक्षा के एक प्रश्न के रूप में है। यूपीएससी में मुख्य परीक्षा में इसी तरीके से सीधे प्रश्न आपसे पूछ लेगा कि 18वीं सदी में नए राजनीतिक संगठनों पर चर्चा कीजिए, सीधे यही क्वेश्चन आपका होगा। 18वीं शताब्दी में यानी 1701 से लेके 1800 तक भारत में जो राजनीतिक स्थिति रही, जो दशा और दिशा रही, वो कितनी उपयोगी रही, कितनी सकारात्मक रही, क्या कभी इसमें अराजकता की स्थिति देखने को मिली? क्योंकि इसमें आप लोग देख रहे होंगे तो जो 18वीं सदी है, 18वीं सदी में कहीं ना कहीं भारत में अंग्रेज स्थापित हो जा रहे हैं प्लासी और बक्सर के युद्ध के द्वारा। तो किस क्षेत्र में द्वैत शासन लागू होता है, द्वैत शासन की विशेषताएं क्या हैं, उसका अंजाम क्या आया, उसका परिणाम क्या आया, वारेन हेस्टिंग्स ने उसे क्यों रद्द किया, इसका अध्ययन हम लोग करेंगे। तो यह एक क्वेश्चन के रूप में है। अब यहीं से यह क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा और एनसीईआरटी का अध्ययन नहीं करेंगे तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा इस क्वेश्चन को करना। अगर इसका अध्ययन किए हुए हैं तो सीधे ये क्वेश्चन के रूप में है, पूछा हुआ है कई बार इसको। आगे बढ़ते हैं।
अब इसमें, इस पुस्तक में क्या क्या हम लोग पढ़ेंगे, कहाँ कहाँ पे क्या बातें दी हुई है, कुछ चीज़ों को हम लोग समझ लेते हैं, चूंकि बिल्कुल बेसिक से यहाँ पे अध्ययन किया जाएगा, किसी भी चीज़ को यहाँ पे छोड़ा नहीं जाएगा। तो प्रत्येक अध्याय को कई भागों में बांटा गया है। जो पहला अध्याय है, दूसरा, तीसरा और अंतिम दसवां अध्याय है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि इसको भी कई भागों में बांटा गया बांटा गया है। इसके भी कई क्या हैं, इसके भी कई खंड हैं, कई उपभाग हैं। इन भागों को पढ़ने, इस पर आपस में बातचीत करने और समझने के बाद ही अगले अध्याय की शुरुआत कीजिए। प्रत्येक अध्याय में निम्न पर ध्यान दीजिए। जैसे यहाँ पे हमें प्रत्येक अध्याय में परिभाषा के परिप्रेक्ष्य में क्या क्या परिभाषाएं हैं, इस पे हमें मुख्य रूप से ध्यान देना है। इसके अतिरिक्त बहुत से अध्यायों में रोचक जानकारियां युक्त बॉक्स में दिए गए हैं। इन बॉक्सों पर एक तरीके से केंद्रित रहना है। जब बॉक्स पर आना है, ये खुद एनसीईआरटी आपको बता रही है कि किन पर आपको विशेष ध्यान देना है, परिभाषाओं पर देना है। यहाँ पर बॉक्स में बहुत सारी चीजें मिलेंगी, उस पर गहराई से आप लोगों को ध्यान देना है। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं, आपको कुछ अध्यायों में मानचित्र भी मिलेंगे। इसे ध्यानपूर्वक देखकर अपने अध्याय में बताए गए स्थानों को ढूंढना है। ये मानचित्र आपको यहाँ पे इस तरफ मिलेगा, भारत का मानचित्र। प्रत्येक अध्याय में कुछ अंतर्निहित प्रश्न एवं क्रियाकलाप भी दिए हैं, जिन्हें विशेष रूप से दर्शाया गया है, इन पर भी विचार किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आइए पहुंचते हैं हम लोग पहले अध्याय पर। यही है आपका पहला टॉपिक, हजारों वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल। आपका पहला टॉपिक आप लोगों के सामने है, पूरी तरीके से आप लोग तैयार हो जाइए। हजारों वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल आप लोगों को करना है। यानी जो प्राचीन भारत का इतिहास हम लोग पढ़ चुके हैं, उसमें क्या क्या परिवर्तन आपको दिखाई पड़ रहे हैं, इस एनसीईआरटी के माध्यम से हम लोग देखेंगे। तो आइए, एक नक्शा यहाँ पे बना हुआ है, इसको देखिए आप लोग। यह एक नक्शा है, यह एक चित्र है, यह बना हुआ है, यह एक चित्र बना हुआ है। आइए इस चित्र में हम लोग देखते हैं, एक चित्र नहीं, यहाँ पे आपको दो चित्र मिलेंगे, लेकिन पहला चित्र यही है। मानचित्र प्रथम में हम लोग क्या क्या खास बातें हैं इसका अध्ययन करते हैं। देखते हैं इस मानचित्र को, पहले मानचित्र को।
पहले मानचित्र में किस खास बात को दर्शाया गया है, किस महत्वपूर्ण बात को दर्शाया गया है, इसको हम लोग देखते हैं। तो आइए इसमें क्या कहा गया है, मानचित्र एक और मानचित्र दो पर नजर डालिए, देखते हैं यहाँ पे क्या लिखा गया है। मानचित्र एक अरब भूगोलवेत्ता, एक भूगोलवेत्ता है जो अरबी है, जो अरब प्रदेश का है, एक भूगोलवेत्ता है जिसका जो अरबी प्रदेश का है, इसका नाम क्या है? इसका नाम है अल इदरीसी। आप लोग यहाँ पे नोट्स भी बनाते चलिए हमारे साथ साथ में। अल इदरीसी ने ग्यारह सौ चौवन में बनाया था, यानी यह जो मानचित्र आपको मैंने दिखाया इसको किसने बनाया था? अल इदरीसी ने बनाया था। कब बनाया था? ग्यारह सौ चौवन में बनाया था। अब यह किसका मानचित्र है? यह मानचित्र है कहीं ना कहीं जो आपका दक्षिण एशिया का क्षेत्र है उसका पूरा ही मानचित्र है, लेकिन स्पष्ट रूप में इसने दक्षिण एशिया का प्रॉपर चित्रांकन नहीं किया है। लेकिन पहली बार दक्षिण एशिया का मानचित्र इसी भूगोलवेत्ता जो अरबी प्रदेश का है, अल इदरीसी कहाँ का है? तो यह अरबी प्रदेश का नागरिक है, यानी अरब प्रदेश का नागरिक है, अरब प्रदेश का यह नागरिक है अल इदरीसी, ध्यान रखिएगा, अरब प्रदेश का नागरिक है अल इदरीसी। इसी ने इस मानचित्र को बनाया। और इस मानचित्र को इसने कब बनाया? तो आप कहिए कि ग्यारह सौ चौवन ईस्वी में बनाया। सबसे पहले मानचित्र यही बनाता है अल इदरीसी। अब कोई भी स्टैंडर्ड बुक या टेक्स्ट बुक पढ़ लीजिए, आपको यह चीज नहीं मिलेगी जो यहाँ पे मिल रही है। इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं इस क्लास को आप लोगों के बीच में लेकर भी आया हूं। यहाँ जो नक्शा दिया गया है अभी इसके बारे में पढ़ लीजिए, फिर पुनः इसको हम लोग एक बार देखेंगे इस नक्शे को। यहाँ जो नक्शा दिया गया है, यानी ऊपर आपने जो नक्शा देखा वह उसके द्वारा बनाए गए दुनिया के बड़े मानचित्र का एक हिस्सा है। इसका मतलब यह है कि दुनिया यानी विश्व का पूरा इसने मानचित्र नहीं बनाया, ये एक हिस्सा इसका बना रहा है, ये इसका एक हिस्सा बना रहा है, कई हिस्से इसमें छूटे हुए हैं। अभी विश्व के मानचित्र के एक हिस्से को इसने बनाया अल इदरीसी ने। और इसमें मुख्यतः किसका नक्शा बनाया? भारतीय उपमहाद्वीप का इसने नक्शा बनाया, यानी भारत समेत जो दक्षिणी पूर्वी एशिया के द्वीप हैं उनका नक्शा इसने बनाया। आपने देखा भी होगा, अभी पुनः देखेंगे हम लोग। और मानचित्र दो में क्या दर्शाया गया है? एक दूसरा भी मानचित्र है, उसमें भी हम लोग देखेंगे, लेकिन पहले पढ़ लेते हैं। मानचित्र दो एक फ्रांसीसी मानचित्रकार ने 1720 में बनाया। दूसरा इसमें जो भारतीय उपमहाद्वीप का मानचित्र ही वह भी बना रहा है, और यह एक फ्रांसीसी मानचित्रकार बना रहा है, चित्रकार नहीं मानचित्रकार बना रहा है। कब बना रहा है? 1720 में बना रहा है।
दोनों नक्शे एक ही इलाके के हैं, एक ही इलाके के हैं, जैसा कि हमने बताया दोनों नक्शे भारतीय उपमहाद्वीप के ही बना रहे। एक अल इदरीसी ने ग्यारह सौ चौवन में बनाया, ये अरबी इतिहासकार है, मानचित्रकार है। दूसरा यह है जो 1720 में भारतीय उपमहाद्वीप का नक्शा बनाता है, यह स्पष्ट नहीं है कि इसका नाम क्या है, लेकिन यह एक फ्रांसीसी मानचित्रकार है। मगर इन मानचित्रों में, यानी बनाया तो दोनों ने भारतीय उपमहाद्वीप का ही मानचित्र, लेकिन इसमें काफी अंतर है। अल इदरीसी के नक्शे में दक्षिण भारत और उस जगह जहां हम आज, अल इदरीसी के नक्शे में क्या है, दक्षिण भारत और उस जगह है जहां हम आज उत्तर भारत ढूंढेंगे। मतलब अल इदरीसी ने जो नक्शा बनाया और उस नक्शे में यह दिखाया कि जो दक्षिण भारत का क्षेत्र है, जहां पे इसने दक्षिण भारत बनाया, अगर वर्तमान में उस नक्शे को हम देखेंगे तो वहां पे उत्तर भारत है। वहां पे क्या है, वहां पे उत्तर भारत है, वहां पे दक्षिण भारत है ही नहीं, वहां पे दक्षिण भारत है नहीं, वहां पे उत्तर भारत है। वहां पे क्या है भैया, वहां पे उत्तर भारत है। हाँ, आइए आगे बढ़ते हैं। एक बार इस अल इदरीसी को नक्शे को देख लीजिए आप लोग। ये देखिए, ये भारतीय उपमहाद्वीप का ये नक्शा बना रहा है। बारहवीं शताब्दी में यह नक्शा बना रहा है। ग्यारह सौ चौवन में यह नक्शा बनाया है, अरबी मानचित्रकार है अल इदरीसी। ग्यारह सौ चौवन यानी बारहवीं शताब्दी में यह नक्शा बनाया है। ये भारतीय उपमहाद्वीप का नक्शा है, यानी भारत समेत जो दक्षिणी पूर्वी एशिया के देश हैं उनका नक्शा है। अब इसमें कहा जा रहा है कि इसमें जो दक्षिण भारत का इसने नक्शा बनाया वह दक्षिण भारत अपने स्थान पर उस समय नहीं था। जहां पर दक्षिण भारत का इसने नक्शा बनाया वहां पे वर्तमान में उत्तर भारत मौजूद है। कौन मौजूद है? उत्तर भारत। आगे बढ़िए, यही चीज यहाँ पे अंकित भी है, इसको भी देख लीजिए। मानचित्र वन, यह मानचित्र वन है, बारहवीं सदी में यह है नक्शा बन रहा है। बारहवीं सदी ही तो है, ग्यारह सौ चौवन में ही तो कहा गया पिछले पेज में कि ग्यारह सौ चौवन में ही तो इसने नक्शा बनाया था। ये भूगोलवेत्ता है, ये भी ध्यान रखिए, आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि ये अल इदरीसी क्या है, तो नोट कर लीजिए, अल इदरीसी अरबी भूगोलवेत्ता है, अरबी भूगोलवेत्ता है, ये नोट कर लीजिए अगर यह क्वेश्चन पूछ लेगा। और यहाँ पे राजनीतिकार, वास्तुकार, अर्थशास्त्र का महान चिंतक ऐसे ही विकल्प में आ गया तो बहुत मुश्किल होगा। यह अल इदरीसी क्या है? यह एक भूगोलवेत्ता है, यह एक मानचित्रकार है।
बनाया। दुनिया के नक्शे का एक हिस्सा जिसमें भारतीय उपमहाद्वीप को भूमि से समुद्र तक दिखाया है, यानी समुद्र का क्षेत्र आप लोग नीचे दिख रहे होंगे, ऊपर भूमि यानी स्थल का क्षेत्र है, नीचे समुद्र का क्षेत्र ये आपको दिखाया जा रहा है इसमें। ठीक, आगे बढ़ते हैं। और इसमें इस नक्शे में जो इसने यह नक्शा बनाया है, इसमें ये जो जगहों के नाम आपको यहाँ पे लिखाई हुई दिखाई पड़ रहे हैं, ये अरबी भाषा में लिखे हैं। ये हिंदी संस्कृत भाषा में नहीं लिखे, तुर्की भाषा में नहीं लिखे, अरबी भाषा में लिखे, क्योंकि यह अरबी इतिहासकार है तो अरबी भाषा में ही लिखेगा। अरबी भाषा में यहाँ पे नाम आपको मेंशन किए हुए दिखाई पड़ेंगे, तो इसीलिए पढ़ना बहुत मुश्किल है और इसको बताना भी बहुत मुश्किल है कि हाँ कहाँ पे कौन क्षेत्र व्याप्त है। अब ये देखो, ये थोड़ा सा जो मानचित्र है जिसको फ्रांसीसी इतिहासकार बनाया है, जो फ्रांसीसी इतिहासकार या मानचित्रकार है, इसने दूसरा नक्शा बनाया। अब इसमें काफी आप लोगों को स्पष्ट हो रहा होगा कि हाँ इसमें भारत का क्षेत्र कहाँ है, दक्षिण भारत का क्षेत्र कहाँ है, दक्षिणी पूर्वी एशिया का क्षेत्र कहाँ है। जबकि उस पहले नक्शे में तो कुछ स्पष्ट ही नहीं हो रहा था, लेकिन पहली बार नक्शा उसी ने बनाया गया अठारह सौ चौवन में। दूसरी बार नक्शा यह फ्रांसीसी मानचित्रकार बना रहा है। इसमें देखेंगे तो यह क्षेत्र आपको दक्षिण भारत का क्षेत्र स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ रहा होगा। यहाँ पे दक्षिण पूर्वी एशियाई क्षेत्र आपको दिखाई पड़ रहा होगा। इसमें भारत के कुछ नाम यहाँ पे आपको दिखने को मिलेंगे, जैसे यहाँ पे मुगल साम्राज्य कहीं कहीं पे अंकित है, कहीं कहीं पे बंग, इधर आप बंगाल देखेंगे तो पा जाएंगे, इधर यहाँ पे गुजरात लिखा हुआ आपको मिल रहा है, है? यहाँ पे कोस्टल एरिया दिखाया गया है। तो यहाँ पे ये देखो गल्फ ऑफ बंगाल यानी बंगाल की खाड़ी को यहाँ पे दिखाया गया है इस मानचित्र में। ये फ्रांसीसी मानचित्रकार ने यह नक्शा बनाया है, तो यह नक्शा काफी स्पष्ट है, जबकि जो पहला नक्शा था वह स्पष्ट नहीं था। यह नक्शा काफी स्पष्ट है। अब यह जो दूसरा मानचित्र है इसमें क्या कहा जा रहा है, अठारहवीं सदी के आरंभ में, हाँ ये देखिए इस फ्रांसीसी इतिहासकार का मानचित्रकार का यहाँ पे नाम भी है, में गिउलान द लिस्ले एटलस नूबो के अनुसार यह उपमहाद्वीप है। इसका बहुत बड़ा नाम है गिउलान द लिस्ले के एटलस नूबो हैं। इनका नाम क्या है, एटलस नूबो। एक फ्रांसीसी क्षेत्र है जिसका नाम है गिउलाम द लिस्ले और यहाँ का मानचित्रकार है एटलस नूबो। इसी ने यह नक्शा बनाया हुआ है। एटलस नूबो ने यह नक्शा बनाया हुआ है। यह अठारहवीं शताब्दी के प्रारंभ में ही यह नक्शा बनाया हुआ है इसने।
आइए देखते हैं इसमें निहित अन्य बातों को देखते हैं, इसमें क्या क्या बातें कही गई हैं। इसमें आपको इस नक्शे में कुछ जाने पहचाने नाम, कुछ क्षेत्रों के नाम भी मिलेंगे आपको इस नक्शे में, जैसे कि जैसे कि उत्तर उत्तर यानी उत्तर प्रदेश या उत्तर भारत, यही हो सकता है। तो उत्तर प्रदेश ही यहाँ पे है, उत्तर प्रदेश के कन्नौज का यहाँ पे मेंशन है इस दूसरे नक्शे में, क्योंकि कन्नौज आप लोग देखेंगे तो पूर्व मध्यकाल में हर्षवर्धन की राजधानी थी, उसका राजनीतिक उत्कर्ष इसी समय हुआ था। इसीलिए हो सकता है कि कन्नौज के मानचित्र को इसमें प्रॉपर यानी मुख्य रूप से दर्शाया गया हो। मानचित्र दो पहले मानचित्र के बनने के लगभग 600 साल बाद बना था भाई। पहला तो ग्यारह सौ चौवन में बन गया, दूसरा 18वीं शताब्दी में बना। 600 वर्ष बाद बनाया गया था। इस कालावधि में यानी इस काल में यानी 600 वर्षों के आसपास में देखेंगे तो भारतीय उपमहाद्वीप के बारे में सूचनाएं काफी बदल गई थी, यानी भारतीय महाद्वीप का इतिहास और उससे संबंधित जो सूचनाएं थी वो काफी बदल गई थी, उसमें बहुत सारा परिवर्तन आया था। यह नक्शा हमें ज्यादा परिचित लगेगा। हमने पहले ही बताया कि यह जो इसका नक्शा था फ्रांसीसी मानचित्रकार का, ये काफी स्पष्ट आपको लग रहा होगा। उसमें विशेषकर तटीय इलाकों के बारे में बारीकी से बताया गया है। तटीय इलाकों के बारे में हमने बताया, उसमें अरब सागर का रेखांकन किया गया, हिंद महासागर का रेखांकन किया गया, बे ऑफ बंगाल यानी बंगाल की खाड़ी का रेखांकन किया गया। ब्यौरे देखकर आश्चर्यचकित हो जाता है। यहाँ पे बताया कि इस तरीके से जो तटीय मानचित्रों का इसने व्यापक रूप से अंकन किया, यह आश्चर्यचकित करने वाली बात है। यूरोप यूरोप के नाविक तथा व्यापारी अपनी समुद्र यात्रा के लिए इस नक्शे का इस्तेमाल किया करते थे। देखें अध्याय छह में, अध्याय छह में हम लोग देखेंगे जब आधुनिक भारत के आसपास में इसमें थोड़ी सी एक तरीके से जो विदेशी कंपनियां भारत आती हैं तो उसके इतिहास को हम लोग देखेंगे, उसमें स्पष्ट रूप से पता चलेगा। या हम लोग यहीं पे देख लेते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। जैसे मैं थोड़ा सा आप लोगों को समझाने का यहाँ पे प्रयास करता हूँ। <clears throat> जैसे मान लीजिए कि यह है नक्शा जो बनाया, यह यही तो नक्शा है, इसी तरीके से तो यह भारत को दिखा रहा है, इसी तरीके से तो यह भारत को दिखाने का प्रयास कर रहा है। अब यहाँ पे यह स्पष्ट रूप से कह रहा है कि यह ये क्या है, ये बंगाल की खाड़ी है, यह है बंगाल की खाड़ी है, यह स्पष्ट रूप से इसमें कह रहा है। और यहाँ पे अरब सागर है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अरब सागर है।
और यहाँ पे नीचे क्या है? यहाँ पे हिंद महासागर है, यहाँ पे हिंद महासागर है। तो इन तीन एरिया को दिखाया गया है, जो समुद्री क्षेत्र हैं उनको दिखाया गया है। और इसमें आप लोगों ने देखा कि यह उत्तर प्रदेश का क्षेत्र है और उत्तर प्रदेश में कन्नौज का नाम स्पष्ट रूप से इसने दिखाया है। किसको दिखाया है? स्पष्ट रूप से दिखाया है। और यहाँ पे यह कहा जा रहा है कि हम लोग अध्याय छह में क्या पढ़ेंगे। अध्याय छह में हम लोग पढ़ेंगे कि यह जो यूरोप यहाँ पे आप लोग देखेंगे और ऊपर में जाके यहाँ पे आपको मध्य एशिया और ऊपर में मिलेंगे, तो ये यूरोप से तमाम सारे जो यात्री आ रहे हैं, हालांकि इनके लिए स्थल मार्ग नहीं है। अब इसमें जो ये कोस्टल एरिया दिखाया गया है या समुद्री क्षेत्रों को दिखाया गया है, तो ये जो यूरोप के तमाम सारे यात्री आ रहे हैं, ये यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो ये अफ्रीका का चित्र है और यहाँ पे उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका है। तो ये यूरोप के लोग यहाँ से घूमते हुए आ रहे हैं, इस दक्षिण अफ्रीका के पश्चिम से घूमते हुए आ रहे हैं। और यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे एक एरिया मिलेगा, इस एरिया का क्या नाम है? इस एरिया का नाम है यहाँ पे केप ऑफ गुड होप। यहाँ पे एक एरिया और आपको मिलेगा, इसका नाम है मेडागास्कर। ये सब व्यापारिक मंडी के रूप में है इस समय, जो समुद्री क्षेत्र में स्थित हैं। यहाँ पे आप लोग आएंगे तो यहाँ पे केरल है और केरल में कोचीन नामक व्यापारिक मंडी है। यहाँ पे दमन, यहाँ पे दीव आपको मिल जाएगी, यहाँ पे सूरत आपको मिल जाएगी, यहीं नीचे आपको गोवा नामक व्यापारिक मंडी मिल जाएगी। यहाँ ऊपर जाएंगे तो अदन की खाड़ी आपको मिल जाएगी, यहाँ फारस की व्यापारिक मंडी मिल जाएगी। यहाँ दक्षिण पूर्वी एशिया में जाएंगे तो यहाँ मलक्का नामक व्यापारिक मंडी मिल जाएगी। तो इसी को ये कह रहा है कि हम अध्याय छह में बताएंगे। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग। लेकिन अब भीतरी इलाकों पर नजर डालें, ये तो एक तरीके से समुद्री इलाके की बात हो गई, लेकिन अगर हम लोग भीतरी इलाके पर नजर डालेंगे तो क्या इनमें भी उतने ही ब्यौरे हैं? यानी अंदर के जो क्षेत्रीय राज्य हैं या क्षेत्र हैं, क्या जितना ब्यौरा इसके बारे में दिया गया समुद्र के बारे में, क्या क्षेत्रों के बारे में भी उतना ब्यौरा है जितने समुद्र तट वाले हिस्से में थे? तो आइए इस परिप्रेक्ष्य में हम लोग गंगा के मार्ग को देखें, यानी स्थल के बारे में कुछ चीजें देखा गया। अब जो जलीय मार्ग हैं उनके बारे में हम लोग देखते हैं। जैसे कन्नौज को हम लोगों ने देखा तो यहाँ पे गंगा के मार्ग के बारे में देखने की बात कर रहा है। इसे किस तरह से जो गंगा का मार्ग है, भाई गंगा बहुत बड़ी नदी है, उत्तराखंड से निकल रही है और कहाँ कहाँ से होके है।
इलाहाबाद, फिर गाजीपुर, फिर आगे ये बढ़ रही हैं। बहुत प्रस्तुत इनका क्षेत्र है, दर्शाया गया है इनके मार्ग को। इस मानचित्र में तटीय और भीतरी इलाकों के बीच में ब्यौरों को और बारीकी से दिखाया गया है। आपके ख्याल में उसका क्या कारण है? मतलब एक तरीके से जो स्थलीय मार्ग हैं और जो जल मार्ग हैं, दोनों मार्गों को दिखाया गया है, लेकिन स्थल मार्गों की अपेक्षा जलीय मार्गों का विस्तृत रूप से विवरण किया गया है। क्यों किया गया है? क्योंकि उस समय जलीय मार्गों का व्यापारी ज्यादा प्रयोग कर रहे थे, इसीलिए इसका विस्तृत विवरण किया गया है। स्थल मार्गों का प्रयोग कम कर रहे थे, क्योंकि जलीय मार्गों से अगर आप जाएंगे तो बड़ी जल्दी आप पहुंच जाएंगे, लेकिन स्थल मार्गों से आप जाएंगे तो उसमें काफी समय लगेगा, काफी दूरी आपको लगेगी। तो ज्यादातर लोग जलीय मार्गों का प्रयोग करते थे और वहां पे जो जलीय मार्ग किसी नदी के माध्यम से गुजरते थे तो यह पता भी रहता था कि वह नदी किस क्षेत्र से होके जा रही है, इसीलिए ज्यादातर जलीय मार्ग इस समय महत्वपूर्ण था। आगे बढ़ते हैं भैया। इतनी ही इतनी ही महत्वपूर्ण एक और बात है, जितनी महत्वपूर्ण आप लोगों ने देखा कि जलीय और जलीय और स्थल मार्ग के परिप्रेक्ष्य में एक बात को आपने देखा, एक और महत्वपूर्ण बात को देखिए कि दूसरे युग तक मानचित्र अंकन मानचित्र अंकन का विज्ञान भी काफी बदल गया था दूसरे युग तक। अब इतिहासकार जब बीते युगों के दस्तावेजों, जब पुराना समय काल था तो जब इतिहासकार उस युगों के दस्तावेजों, नक्शों और लेखों का अध्ययन करते थे तो उनके लिए उन सूचनाओं उन सूचनाओं के संदर्भों का, उनकी भिन्न भिन्न ऐतिहासिक पृष्ठभूमि का ध्यान रखना जरूरी होता है। इसका मतलब ये है कि यह जो नक्शा इतिहासकार बना रहे थे, मानचित्र बना रहे थे, इसके पूर्व के जो मानचित्र रहते थे उसका आकलन इतिहासकार करते थे कि उसमें किन किन चीजों को स्पष्ट रूप से रेखांकित किया गया है, फिर वहां की जो कमजोरियां होती थी उनको दूर करने का प्रयास करते थे, यानी वहां से सीखते थे। यानी इतिहास हमें कैसा काम करता है? इतिहास हमें सिखाने का काम करता है। आगे नई और पुरानी शब्दावली, कुछ नई और पुरानी शब्दावली हैं, आइए देखते हैं इसमें क्या खास बात है। <clears throat> इसमें मुख्यतया भारत और हिंदुस्तान के परिप्रेक्ष्य में, भाषाओं के परिप्रेक्ष्य में तमाम सारी महत्वपूर्ण बात आपको देखने को मिलेंगी। पूरी तरीके से यहाँ से आपको अब क्वेश्चन मिलने लगेंगे, ध्यान रखिएगा आप लोग। नई और पुरानी शब्दावली, नई और पुरानी शब्दावली, आइए देखते हैं इसमें। अगर समय के साथ साथ सूचनाओं के संदर्भ बदलते हैं, समय के साथ साथ इतिहास बदलता है और इतिहास से संबंधी क्या बदलती हैं, सूचनाएं बदलती हैं। एक एक लाइन की यहाँ पे एक एक शब्द की व्याख्या कर रहे हैं आप लोगों के बीच में, सतर्क रहिएगा आप लोग पूरी तरीके से, और शेयर भी आप लोग कर लीजिए, लाइक भी करते रहिए क्लास को, जिससे हमें भी कॉन्फिडेंस मिले, विश्वास मिले। तो भाषा और अर्थों के साथ क्या क्या होता है, सूचनाओं के संदर्भ बदलते हैं तो भाषा और अर्थों के साथ क्या क्या होता है, भाषा के परिप्रेक्ष्य में कैसे बदलाव आता है, और भाषा से संबंधित जो शब्द होते हैं उनमें क्या क्या बदलाव आता है। ऐतिहासिक अभिलेख कई तरह की भाषाओं में मिलते हैं, मतलब जो अभिलेख आपको मिलेंगे, जो इंस्क्रिप्शन आपको मिलेंगे, चाहे वो शिलालेख हो, चाहे वो अभिलेख हो, चाहे वो ग्रंथ हो, वो कई भाषाओं में मिलेंगे। कुछ तुर्की में मिलेंगे, कुछ अरबी में मिलेंगे, कुछ संस्कृत में मिलेंगे, कुछ हिंदी में मिलेंगे, कुछ प्राकृत भाषा में मिलेंगे, कई भाषाओं में मिलते हैं। और ये भाषाएं भी समय के साथ साथ बहुत बदलती हैं। अब जैसे क्या हुआ, पहले संस्कृत भाषा थी, फिर प्राकृत भाषा आई, और प्राकृत से आप लोगों ने देखा होगा कि महात्मा बुद्ध के समय में पाली भाषा आई, आसान भाषा आई, फिर हिंदी भाषा आई, फिर भारत में अरबी भाषा आई, फिर फारसी आई, फिर तुर्की आई, फिर उर्दू आई, फिर अंग्रेजी भी आ गई। और इसमें भी तमाम सारा परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। उदाहरण के लिए मध्य युग की फारसी भाषा, ये देखिए फारसी भाषा और आधुनिक फारसी भाषा में काफी अंतर है। जो मध्यकालीन फारसी भाषा थी, जो मुगलों की राजकीय भाषा थी, और वर्तमान की जो फारसी भाषा है उसमें असमानता की स्थिति है, उसमें समानता का पक्ष पूरी पूरी तरीके से स्थापित नहीं होता है, थोड़ा सा गैप है, थोड़ा सा परिवर्तन देखने को मिलेगा। और यह परिवर्तन स्वाभाविक है। जैसे मैं आपको बताऊं कि वर्तमान में आप आप लोग ही क्या कर रहे हो, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो ना, कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, शुरुआत का ही दौर है, कोई बात नहीं। तो आप लोग अभी क्या हो, अभी एक तरीके से स्थापित नहीं हो, आपको नौकरी नहीं मिली, आपको चाकरी नहीं मिली, आपका विवाह नहीं हुआ, तमाम सारी चीजें नहीं हुई। तो नहीं हुई है तो होने का एक समय होता है। अभी आप लोगों का समय क्या है, पढ़ाई करने का और पढ़ाई करके नौकरी प्राप्त करने का। लेकिन अभी क्या है, अभी आप लोग सभी लोगों से मिल लेते हो, सामान्य तरीके से बातचीत कर लेते हो। लेकिन जैसे मान लो कि ये 2021 का समय है, 2022 में आप तैयारी कर रहे हो, 23 में करते हो, 24 में अचानक आपका फाइनली सिलेक्शन हो जाता है और फाइनली सिलेक्शन में आप टॉप 10 रैंक में आ जाते हो।
तो आप वही हो जो सबसे बातें करते हो, सबसे मिलते हो, लेकिन अचानक जिस दिन में आपका रिजल्ट आता है या रात में, मुख्यतः शाम को रिजल्ट आता है यूपीएससी का, तो उसी रात में अब आप एक गैप को मेंटेन करने लगोगे। अगर चाय आप इलाहाबाद में किसी सामान्य दुकान पे पी रहे होगे तो उस दिन की सुबह में आपकी चाय कहाँ होगी? इलाहाबाद के सिविल लाइन में होगी। इतना परिवर्तन आ जाता है। उसी तरीके के यहाँ भी परिवर्तन आपको दिखाया जा रहा है। ये परिवर्तन स्वाभाविक भी है। अब इसमें कुछ लोग मजाक उड़ाएंगे, अरे फलाने साहब तो हमारे साथ चाय पीते थे, अब देखो वो सिविल लाइन में। अरे भाई स्वाभाविक है, वो ias बन गया है। लेकिन ias बन जाने का मतलब ये नहीं है कि सब कुछ भूल जाए व्यक्ति, ये भी एक, एक बात है। यही यहाँ पे कहा जा रहा है, यह भिन्नता सिर्फ व्याकरण और शब्द भंडार में ही नहीं आई है। यानी यह जो परिवर्तन देखने को मिल रहा है ये केवल व्याकरणिक परिवर्तन ही नहीं है, समय के साथ साथ समय के साथ साथ शब्दों के अर्थ भी बदल जाते हैं। समय के साथ साथ यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो शब्द हैं उनके अर्थ, उनके तादाद में बदल जाते हैं। आगे उदाहरण के रूप में आप लोग देखिए, यहाँ पे कुछ उदाहरण देके समझाया गया है बहुत अच्छे तरीके से। आइए उदाहरण को देखते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा और स्पष्टीकरण दिया जा रहा है, तैयार हो जाइए आप लोग। चलिए देखते हैं इसको। उदाहरण के लिए देखिए, हिंदुस्तान शब्द ही लीजिए, लीजिए आप लोग हिंदुस्तान शब्द को देखिए, शब्द वही है, भाव वही है, लेकिन अब देखिए शब्द कैसे यहाँ पे बदल रहे हैं। हिंदुस्तान ही लीजिए, आज हम इसे आधुनिक राष्ट्र राज्य, यानी आज इसे हम क्या कहते हैं, इसे भारत कहते हैं या नहीं कहते हैं? इसी हिंदुस्तान को ही तो हम लोग भारत कहते हैं। और हिंदुस्तान आप लोगों ने देखा होगा कि वह हिंदुस्तान है जो अंग्रेजों के समय में था, जो मध्यकालीन भारत में था। वही हिंदुस्तान तो दो टुकड़ों में विभाजित हुआ, जिसका नाम था भारत और पाकिस्तान। तो आज उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे ही हम भारत कहते हैं। तेरहवीं सदी में जब फारसी इतिहासकार, ये देखो मिनहाज उस सिराज, ये फारसी इतिहासकार है, तेरहवीं शताब्दी में दिल्ली सल्तनत में यह रहा है मिनहाज उस सिराज। मिनहाज उस सिराज ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया था। अब आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किसने किया, किस फारसी इतिहासकार ने किया। नोट कीजिए एक लाइन यहां पे, हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग फारसी इतिहासकार मिनहाज उस सिराज ने किया। बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, नोट कीजिए इसको जल्दी से आप लोग। मिनहाज उस सिराज ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया है। किसका प्रयोग किया है? हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया है मिनहाज उस सिराज ने। मिनहाज उस सिराज ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया है, ठीक। हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग मिनहाज उस सिराज ने किया है।
आइए, और इस हिंदुस्तान का आशय क्या था? ये जो मिनहाज उस सिराज इतिहासकार है, फारसी इतिहासकार, इसके हिंदुस्तान का मतलब क्या था? यह देखिए, इसका आशय पंजाब था, इसका आशय हरियाणा था और इसका आशय गंगा जमुना के बीच में स्थित इलाकों से था। बस यहां पे जिस हिंदुस्तान का विवरण दिया गया है वह पंजाब, हरियाणा और गंगा जमुना क्षेत्र से है, यानी ब्रह्मर्षि देश से है, बस दक्षिण भारत से नहीं है। उसने इस शब्द का राजनीतिक अर्थ में उन इलाकों के लिए इस्तेमाल किया जो दिल्ली के सुल्तान के अधिकार क्षेत्र में आते थे। अब क्यों इस हिंदुस्तान का प्रयोग इस क्षेत्र के परिप्रेक्ष्य में क्यों किया? क्योंकि दिल्ली सल्तनत के जो शासक थे मुख्यतया वह इसी क्षेत्र में तो राज करते थे। पंजाब के क्षेत्र में ये उत्तर भारत का क्षेत्र है, हरियाणा का क्षेत्र ये भी उत्तर भारत का क्षेत्र है, ये गंगा यमुना का प्रदेश उत्तर भारत और मध्य भारत भी इसमें शामिल है। और उत्तर भारत और मध्य भारत में ही तो मुख्यतया दिल्ली सल्तनत के शासकों का शासन था। तो यानी हिंदुस्तान का शब्द का प्रयोग ये जो मिनहाज उस सिराज है ये राजनीतिक अर्थों में करता है, ये भौगोलिक अर्थों में नहीं करता, ये भी आपको समझना है। सल्तनत के प्रसार के साथ साथ इस शब्द के अंतर्गत आने वाले क्षेत्र भी बढ़ते गए, लेकिन हिंदुस्तान शब्द में दक्षिण भारत का समावेश कभी नहीं हुआ। जो हिंदुस्तान है इस हिंदुस्तान में दक्षिण भारत कभी भी शामिल नहीं हुआ। इसके विपरीत सोलहवीं सदी के आरंभ में बाबर ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग इस उपमहाद्वीप के भूगोल, पशु पक्षियों और जैसे यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि सोलहवीं सदी, सोलहवीं सदी का मतलब क्या हुआ? 1501 से लेके 1599 तक ये सोलहवीं सदी का समय है। और इसी समय बाबर भारत में मुगल राजवंश की स्थापना करता है। इसी समय इसी समय बाबर मुगल राजवंश की स्थापना करता है। और बाबर शासक तो है ही, वो बहुत बड़ा साहित्यकार भी है। उसने एक ग्रंथ लिखा जिसका नाम है बाबरनामा। और जो बाबरनामा है, बाबरनामा में बाबर ने भारत के विस्तृत इतिहास को लिखा। इसमें भारत की जलवायु के बारे में बताया, भारत की ऋतुओं के बारे में बताया, भारतीय राजनीतिक स्थिति के बारे में बताया, कई राज्यों का वर्णन किया और कहा कि जो विजयनगर का कृष्णदेव राय शासक है वह सबसे ताकतवर शासक है।
राणा सांगा का भी उसने वर्णन किया, कई मुस्लिम राज्यों का भी वर्णन किया, भारत की आर्थिक स्थिति का भी उसने विवरण किया। और इसमें इसने भारत यानी हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किस परिप्रेक्ष्य में किया है, इसको आइए देखते हैं। यही कहा जा रहा है इसमें, यानी जो आपने देखा मिनहाज उस सिराज के पंजाब को देखा, हरियाणा को देखा, गंगा यमुना प्रदेश के प्रदेश को देखा, उसमें दक्षिण भारत नहीं शामिल था। लेकिन इसके विपरीत सोलहवीं शताब्दी में जब बाबर अपनी बाबरनामा को लिखता है तो उसमें ये हिंदुस्तान के परिप्रेक्ष्य में क्या कहता है, देखिए इसको। सोलहवीं सदी के आरंभ में जो बाबर ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग इस उपमहाद्वीप के भूगोल, इस उपमहाद्वीप की पशु पक्षियों, देखो कितनी मतलब कितनी गहराई से बाबर ने इस बाबरनामा को लिखा है, कितनी बड़ी बड़ी बातों को लिखा, भारत की भूगोल, भारत की जलवायु, भारत की नदियों के बारे में लिखा, भारत की ऋतुओं के बारे में लिखा। इसमें पशु पक्षियां यानी भारत में पशु कैसे हैं, पक्षियां कैसी हैं, जंगली पशु कौन कौन से हैं, वन के पशु कौन कौन से हैं, सबके बारे में व्यापक रूप से लिखा। यहाँ पे भूगोल, पशु पक्षियों और यहाँ के निवासियों की संस्कृति, यानी ये जो भारत है इसमें कैसे कैसे लोग निवास कर रहे हैं, इनका कल्चर क्या है, इनकी संस्कृति क्या है, क्या इनका खान पान है, इनकी वेशभूषा क्या है, कहाँ निवास करते हैं, इनका घर कैसे बना हुआ है, ये क्या पहनते हैं, कैसी भाषा बोलते हैं, इनके स्मारक कौन कौन से हैं, इसके बारे में का वर्णन किया गया है इसमें। ये है प्रयोग चौदहवीं सदी के कवि अमीर खुसरो, चौदहवीं सदी के कवि अमीर खुसरो द्वारा प्रयुक्त शब्द हिंद के ही कुछ कुछ समान था। अब जिस तरीके से बाबर ने अपनी बाबरनामा में हिंदुस्तान के परिप्रेक्ष्य में यह विवरण दिया, इसके पूर्व यहाँ पे यह कहा जा रहा है कि एक और साहित्यकार और इतिहासकार था, इसका नाम था अमीर खुसरो। ये एक तरीके से सूफी संत भी था अमीर खुसरो। और अमीर खुसरो ने दिल्ली सल्तनत में करीब करीब आठ नौ सुल्तानों का दरबार देखा था, लेकिन किसी भी किसी भी शासक के दरबार में यह रहने के लिए नहीं गया था। ये अपने साहित्यों में हिंद शब्द का यह भी प्रयोग करता है। और ये है कहीं ना कहीं अमीर जो खुसरो है, अमीर खुसरो है, ये बाबर के पूर्व है, क्योंकि बाबर तो एक तरीके से मुगल शासक है और यह दिल्ली सल्तनत में है अमीर खुसरो, अलाउद्दीन खिलजी के समय में है, बलबन के पुत्र के समय से यह अपने राजकाज को प्रारंभ करता है।
मगर जहां भारत को एक भौगोलिक और जहां भारत को एक भौगोलिक और सांस्कृतिक स्वत्व के रूप में पहचाना जा रहा है, वहां हिंदुस्तान शब्द से वे राजनीतिक और राष्ट्रीय अर्थ नहीं जुड़े थे जो हम आज जोड़ते हैं। फिर से समझिए इसको, कहा जा रहा है यहाँ पे, मगर जहां भारत को एक भौगोलिक, मतलब भारत एक भौगोलिक इकाई जो वर्तमान में है, भारत एक भौगोलिक इकाई और राजनीतिक और सांस्कृतिक इकाई के रूप में वर्तमान में भारत को पहचाना जाता है। तो इसके पूर्व जो हिंदुस्तान शब्द था ऐसा वो नहीं था। हिंदुस्तान शब्द से राजनीतिक और राष्ट्रीय अर्थ नहीं जुड़ा था, यानी जो हिंदुस्तान था वहां पे राष्ट्रीयता का बोध नहीं हो रहा था, वहां पे ऐसा कुछ राजनीति का बोध नहीं हो रहा था। लेकिन अगर हम भारत का प्रयोग करते हैं तो इसे बोध होता है कि भारत क्या है, एक राष्ट्र है। हिंदुस्तान के परिप्रेक्ष्य में ऐसा बोध नहीं होता, ऐसा फील नहीं होता, ऐसी भावना नहीं आती। आगे समझते हैं इसके एक एक अर्थ को। किसी भी शब्द का प्रयोग करने में इतिहासकारों को इतिहासकारों को बहुत सावधान रहना चाहिए। यहाँ पे यह भी कहा जा रहा है कि इतिहासकार कभी-कभी हड़बड़ी में, कभी-कभी जल्दबाजी में कुछ शब्दों को लिख देते हैं, तो फिर वो अर्थ का क्या हो जाता है, अनर्थ हो जाता है। इसलिए इतिहासकारों को क्या करना चाहिए, इतिहास लिखने में या इतिहास लिखने में शब्दों का जो प्रयोग किया जाता है उसका बड़ी सावधानी से प्रयोग करना चाहिए। अतीत में उन शब्दों के कुछ अलग ही अर्थ थे, यानी अतीत में उनके कुछ अलग ही अर्थ थे, तो वर्तमान में अगर उस शब्द का प्रयोग किया जा रहा है तो उसका अर्थ कैसे दूसरी तरीके से निकाला जाए, इस परिप्रेक्ष्य में सावधान रहने की जरूरत है। जैसे उदाहरण के लिए विदेशी जैसा सीधा साधा शब्द ही ले लीजिए। इस परिप्रेक्ष्य में उदाहरण के लिए एक शब्द लीजिए और यह शब्द है विदेशी, ये सीधा साधा शब्द है। विदेशी का मतलब क्या हुआ? विदेशी का मतलब ये हुआ कि भारत में जो भी दूसरे देश के लोग आ रहे हैं वो विदेशी हुए। शब्द ले लीजिए विदेशी शब्द, हमारे यहाँ हमारे लिए आज इसका अर्थ होता है ऐसा व्यक्ति जो भारतीय ना हो। विदेशी का मतलब क्या होता है? ऐसा व्यक्ति जो भारतीय ना हो। लेकिन मध्य युग में देखिए क्या कहा गया भाई, वर्तमान में तो यही कहा जा रहा है ना कि ऐसा व्यक्ति जो भारतीय ना हो, ऐसा व्यक्ति जो भारतीय ना हो वही विदेशी है। लेकिन मध्य युग में देखिए क्या कहा जा रहा है इस मध्य युग में। मध्य युग में मानो मध्य युग में मानो किसी गांव में आने वाला कोई भी अनजाना व्यक्ति, मध्यकाल में क्या होता था और वर्तमान में भी यह चीज है, मैं आपको भी बताता हूं, समझाता हूं। देखिए मध्यकाल में क्या होता था, किसी गांव में आने वाला कोई भी अनजाना व्यक्ति जो उस गांव, अब थोड़ा यहाँ पे कल्पनाशील रहिए, यानी विदेशी के परिप्रेक्ष्य में हम लोगों ने वर्तमान में समझा कि विदेशी किसे कहा गया, लेकिन मध्य युग में क्या था? मध्य युग में कहा जा रहा है कि मान लीजिए एक गांव है और इस गांव में कोई भी बाहरी व्यक्ति आ रहा है, यानी जो अनजाना व्यक्ति है, जो उस समाज या संस्कृति का अंग नहीं है, इस गांव का अंग नहीं है, मतलब इस गांव में अगर दूसरे गांव वाला व्यक्ति आ रहा है मध्यकाल में, तो इसे क्या कहा गया? इसे विदेशी कहा गया। जैसे आज भी आप लोग परदेश चले जाओ भाई, ias बन जाओ, पूर्वी भारत में कहीं पोस्टिंग हो जाए, अंडमान निकोबार में पोस्टिंग हो जाए, तो जब गांव लौट के कई बार आओगे तो वहां पे लोग कह, अरे भाई जैसे लगा विदेश चले गए, जैसे गोलर के फूल हो गए दिखाई नहीं पड़ते हो, ये शब्द आज भी तो प्रयोग किया जाता है। और मध्यकाल में देखिए, मतलब एक गांव का व्यक्ति तो क्षेत्रीय व्यक्ति है, लेकिन अब उस गांव में कोई दूसरा अनजाना व्यक्ति आ जाता है दूसरे गांव से, तो उसी को विदेशी कहा गया। कब? मध्यकाल में यह बात कही गई। मध्यकाल यानी जिसका अध्ययन हम लोग कर रहे हैं उस काल में विदेशी मतलब दूसरे गांव का आने वाला नागरिक ही क्या होता था? विदेशी होता था। ठीक, ऐसे व्यक्ति को हिंदी में परदेशी कहा जाता था और फारसी में अजनबी कहा जाता था। देखिए कितना सार्वभौमिक है यहाँ पे एनसीईआरटी का अध्ययन। क्या कहा जा रहा है? हिंदी में परदेशी कहा जा रहा है, यानी परदेशी शब्द किस भाषा का शब्द है ये आपसे पूछा जा सकता है। किसी से पूछिए परदेशी हिंदी भाषा का या फारसी या अंग्रेजी, तो कई बार तो वो कह देगा कि अंग्रेजी भाषा का भी हो सकता है, फॉरेन लैंग्वेज का हो सकता है, लेकिन ये हिंदी भाषा का शब्द है और फारसी में इसे अजनबी कहा जा रहा है। आज भी तो कहा जाता है, जैसे कहीं आप बैठे हुए हैं और कोई आता है आपके सामने, आपके घर के आसपास में ही चक्कर लगाता है, ये तो अजनबी लग रहा है, क्या बात है भाई, चक्कर क्यों लगा रहा है, इसको तो हमने कभी देखा नहीं, क्या रीजन है? तो गहराई से आप सोचने लगते हैं, कहीं कोई अनैतिक गतिविधि को तो अंजाम देने वाला नहीं है, ये तो अजनबी है। आज भी तो किया जा रहा है। इसलिए किसी नगरवासी के लिए वनवासी <laughs> विदेशी होता था।
और नगरवासी के लिए क्या होता था? वनवासी, और वनवासी ही विदेशी होता था। किंतु एक ही गांव में रहने वाले दो किसान अलग अलग धार्मिक या जाति परंपराओं से जुड़े होने पर भी एक दूसरे के लिए विदेशी नहीं होते थे। एक बात और समझिए, किंतु एक ही गांव के लोग, एक ही गांव में अगर कोई दो किसान हो, मतलब पड़ोसी भी किसानी का काम करता हो और उसका धर्म अलग हो, उसकी जाति भी अलग हो। भाई खेती करने का काम ऐसा थोड़ा ना है कि क्षत्रिय नहीं करता, पंडित नहीं करते, वैश्य नहीं करते, शूद्र नहीं करते, सब लोग करते हैं वर्तमान में। तो यही कहा जा रहा है यहाँ पे, भाई धर्म अलग होगा और जाति अलग होगी, परंपराओं से जुड़े होने पर भी एक दूसरे के लिए विदेशी नहीं होते। ये लोग विदेशी नहीं होते एक दूसरे के लिए, जबकि इनकी जाति अलग है, इनका धर्म अलग है। तो विदेशी को धर्म और जाति से जोड़कर नहीं देखा गया, विदेशी यानी बाहरी। आइए देखते हैं अब एक महत्वपूर्ण बात, विदेशी और उनके स्रोत, इतिहासकार और उनके स्रोत। जो इतिहासकार इतिहास लिख रहे हैं वो इतिहास लिखने के परिप्रेक्ष्य में कैसे कैसे स्रोतों का प्रयोग कर रहे हैं, चाहे वो धार्मिक स्रोत हो, चाहे वो धर्मनिरपेक्ष स्रोत हो, चाहे वो विदेशी स्रोत हो, चाहे वो अभिलेखीय स्रोत हो, इन्हीं का हम लोग अध्ययन करेंगे। आइए देखते हैं इतिहासकार किस युग का अध्ययन करते हैं और उनकी खोज प्रकृति क्या होती है। यानी किस युग का अध्ययन करते हैं। जैसे आप ही इतिहासकार हो तो किस युग का आप अध्ययन करोगे, प्राचीन काल का, मध्यकाल का या आधुनिक काल का। और जब अध्ययन करोगे तो उसकी प्रकृति, जैसे आपसे कहा जाए कि उसकी प्रकृति या उसका स्वरूप आप कैसे लिखोगे, तो वैसे ही इतिहासकार भी सोचेगा, उसका निचोड़ सोचेगा। इसे देखते हुए वे अलग अलग तरह के स्रोतों का सहारा लेते हैं, कई तरीके के स्रोतों का वो सहारा लेते हैं। ऐसे नहीं कि एक किताब पढ़ लिया, दूसरी पढ़ेंगे, तीसरी पढ़ेंगे, अभिलेखों को देखेंगे, अन्य साक्ष्यों को देखेंगे, सिक्कों को देखेंगे, स्मारकों को देखेंगे, साहित्यों को देखेंगे, सबका अध्ययन करेंगे और वहां से निचोड़ निकालेंगे। उदाहरण लीजिए, उदाहरण के लिए पिछले साल आपने गुप्त वंश के शासकों और हर्षवर्धन के बारे में पढ़ा और निश्चित रूप से आप लोगों ने पढ़ा भी है। हर्षवर्धन के बारे में पढ़ा, व्यापक रूप से हमने बताया कि हर्षवर्धन पुष्यभूति वंश का शासक था। इसके पिता का नाम क्या था? प्रभाकर वर्धन था। इसके बड़े भाई का नाम क्या था? राज्यवर्धन था। इसकी बहन का नाम राज्यश्री था। इसकी राजधानी पहले स्थानेश्वर हरियाणा में थी, फिर राजधानी कन्नौज, जहां पे फूलों की खेती होती है। गुप्त वंश के शासकों का भी अध्ययन किया, जिसकी स्थापना श्रीगुप्त करता है। दूसरा शासक घटोत्कच गुप्त है, तीसरा शासक चंद्रगुप्त प्रथम है, चौथा शासक समुद्रगुप्त है, पांचवां शासक रामगुप्त है, छठवां शासक चंद्रगुप्त द्वितीय है, सातवां शासक कुमार गुप्त है, आठवां शासक स्कंद गुप्त है और अंतिम शासक आप लोग जानते ही हैं विष्णुगुप्त है।
कई अन्य छोटे छोटे शासक भी हैं बीच में जो परवर्ती गुप्त शासक हैं, इनका अध्ययन आप लोगों ने व्यापक रूप से किया गुप्त वंश का और हर्षवर्धन का। इस पुस्तक में हम मोटे तौर पर 700 से 1750 ईस्वी तक के लगभग हजारों वर्षों के बारे में पढ़ेंगे। 700 से 1750 यानी हजारों वर्षों से ज्यादा के इतिहास का अध्ययन करेंगे भाई। सात तीन दस और सात इधर साढ़े दस, यानी लगभग लगभग 1050 वर्षों के इतिहास का हम लोग अध्ययन करेंगे। 700 से लेकर एक 1750 ईस्वी तक के समय काल के इतिहास का अध्ययन करेंगे। 1000 ईस्वी, 1000 वर्षों के इतिहास का अध्ययन करेंगे इसमें। इस काल के अध्ययन के लिए इतिहासकार जिन स्रोतों का प्रयोग करते हैं उनमें आपको बहुत सी बातें ऐसी मिलेंगी जो पिछले युग में वैसी ही चली आ रही थी। मतलब इतिहासकारों ने जिन बातों का अध्ययन किया वो स्रोत के रूप में वैसी ही हैं जैसे पिछले समय काल में आप लोगों ने पढ़ा था। आइए अन्य बागों, अन्य बातों को देखते हैं। इतिहासकार इस काल के बारे में सूचना इकट्ठी करने के लिए अभी भी, अभी भी जो इतिहासकार हैं उनके स्रोत क्या हैं, कैसे वो सूचनाएं प्राप्त करते हैं। तो सिक्कों से सूचनाएं एकत्रित करते हैं, जैसे सोने का सिक्का हुआ, चांदी का सिक्का हुआ, तांबे का सिक्का हुआ, किसी अन्य धातु का सिक्का हुआ। तो सोने का सिक्का किसने जारी किया, चांदी का किसने जारी किया। अब किसी शासक के समय में अगर सिक्के कम है तो इसका मतलब शासक कमजोर था, सिक्के ज्यादा हैं तो शासक मजबूत था। तो इतिहासकार ऐसे ही उस शासक के बारे में लिखेंगे। शिलालेख यानी रॉक एडिक्ट्स, जैसे अशोक के बारे में देखा होगा आपने, कितने सारे रॉक एडिक्ट्स थे उसके, आठ आठ नौ नौ दस दस हैं। उसके बारे में जो व्यापक विवरण है उससे पता चलता है अशोक के इतिहास का, उसका अध्ययन करेंगे। स्थापत्य या वास्तुकला, जो स्मारक है, जो भवन है, जिन शासकों ने निर्माण करवाया वह किस स्टाइल में निर्माण करवाया, कैसे ईंटें लगवाई, कैसे पत्थर लगवाए, कैसी कलाकृति को बनवाया, दरवाजा कैसे है, परिक्रमा मार्ग कैसे है, मंदिर है या मठ है या विहार है या चैत्य है, ये सब स्थापत्य के ही तो अंग, या किला है, इसका भी अध्ययन करेंगे। तथा लिखित सामग्री, लिखित सामग्री का मतलब साहित्य, साहित्य में धार्मिक साहित्य जैसे पुराण है, जैसे धर्मशास्त्र है, जैसे स्मृति ग्रंथ है, रामायण है, महाभारत है, ये धार्मिक साहित्य हैं। धर्मनिरपेक्ष साहित्य में जैसे अर्थशास्त्र है, जैसे अलबरूनी द्वारा लिखा गया साहित्य है, बाबर द्वारा लिखा गया साहित्य है, ये धर्मनिरपेक्ष साहित्य हैं सब। जैसे कालिदास के साहित्य हैं, विशाख दत्त के साहित्य हैं, ये सब धर्मनिरपेक्ष साहित्य है। जो विदेशी साहित्य है वो धर्मनिरपेक्ष साहित्य है। इनका अध्ययन करते हैं इतिहासकार। पर कुछ बातें पहले से काफी भिन्न भी हैं। इस युग में प्रमाणिक लिखित सामग्री की संख्या और विविधता आश्चर्यजनक रूप से बढ़ गई। भाई जैसे जैसे आगे व्यक्ति बढ़ता है, जैसे आप भी मान लीजिए कि आपकी 16 साल की उम्र है, 17 साल की है या 25 साल की लगभग लगभग उम्र है, तो अभी आपके व्यक्तित्व में पूरी तरीके से निखार नहीं आया, अभी आप इंटेलेक्चुअल नहीं कहे जाओगे, अभी आप छात्र हो। बहुत सारी गलतियां करता है व्यक्ति, फिर सीखता है। जो सीखता है तो कहीं ना कहीं उसमें क्या आता है, उसमें धीरे धीरे समय के साथ साथ सुधार आता है। वही यहाँ पे भी कहा जा रहा है। जैसे प्राचीन काल में क्या था, प्राचीन काल में पाषाण काल के इतिहासकार को, इतिहास को पढ़ते हैं, वहां के लोग कैसे थे, बर्बर थे, असभ्य थे, कुछ भी नहीं जानते थे, कपड़े नहीं पहनते थे, कच्चा मांस खा लेते थे, सैंधव सभ्यता के लोग शिक्षित हुए। फिर आगे जैसे जैसे लोग बढ़े वैसे वैसे देश का विकास हुआ, वैसे सभ्यता का विकास हुआ, वैसे ही लोगों का विकास हुआ, और वर्तमान में कहां से कहां हम लोग आ पहुंचे, वही यहां पे कहा जा रहा है। मतलब यह जो विविधता है यह आश्चर्यजनक से क्या, ये समय समय पे क्या है, स्वाभाविक रूप से बढ़ती रहती है। आगे इतिहासकार सूचनाओं के दूसरे प्रकार के स्रोतों का इस्तेमाल इस्तेमाल धीरे धीरे कम करने लगेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। कागज का मूल्य, आइए देखते हैं इसमें क्या खास बात है। कागज का मूल्य, इन दो प्रसंगों की तुलना कीजिए। आइए इसमें क्या प्रसंग है इसकी तुलना करते हैं हम लोग। पहला प्रसंग क्या है, तेरहवीं सदी यानी 1201 से लेके 1299 तक, 1201 से लेके 1299 तक। तो 1201 से 1299 का किसका समय काल है, थोड़ा सा यहाँ पे आप लोग चर्चा कीजिए। 1201 में तो नहीं, लेकिन आप लोगों ने देखा होगा तो 1206 में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हो जाती है और 1290 में यह दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश समाप्त हो जाता है। ये पहला वंश है। तो यही यहाँ पे कहा जा रहा है तेरहवीं शताब्दी शताब्दी में। तो तेरहवीं शताब्दी में दिल्ली सल्तनत भारत में स्थापित हो रहा है और इसका पहला वंश राज कर रहा है जिसका नाम है गुलाम वंश, 1206 से 1290 के मध्य में। अब इसमें मध्य में यानी 1250 में, तेरहवीं शताब्दी के मध्य में यानी 1250 में एक विद्वान को एक पुस्तक की प्रतिलिपि, यानी एक विद्वान है, एक साहित्यकार है या एक इतिहासकार है, उसको एक पुस्तक की प्रतिलिपि यानी सभी प्रतिलिपि को, सभी पेज को दे दिया गया की जरूरत पड़ी। उसके पास उतना कागज नहीं था, इसलिए इसलिए उसने एक ऐसी पांडुलिपि को धो डाला जिसकी उसे जरूरत नहीं थी और उसके कागज को सुखाकर उसका इस्तेमाल कर लिया। क्या कहा जा रहा है इसमें? इसमें यह कहा जा रहा है कि तेरहवीं शताब्दी के मध्य में एक विद्वान को एक पुस्तक की प्रतिलिपि की जरूरत पड़ी। प्रतिलिपि मतलब पन्नी की जरूरत पड़ी।
ठीक, उसके पास उतना कागज नहीं था, यानी उसके पास केवल यही पुस्तक थी, अन्य इसके पास पुस्तक नहीं थी, कागज नहीं था, इसलिए उसने एक ऐसी पांडुलिपि को धो डाला जिसकी उसे जरूरत नहीं थी। पांडुलिपि को धो डाला मतलब एक ऐसी पुस्तक उसके पास और थी, उसको धो डाला उसने। क्यों धो डाला? क्योंकि उसकी जरूरत ही उसे नहीं थी, इसलिए उसको धो डाला। और उसके कागज को, अब उसके कागज को सुखा लिया, उसके कागज को सुखा लिया और उसका प्रयोग करना शुरू कर दिया। मतलब पांडुलिपि का मतलब अगर उस पर कुछ लिखा हुआ है तो उसको धो डाला, अब वो धुल गया और उसको सुखा लिया। सुखाने के बाद में उस पर साहित्यकार या इतिहासकार ने कुछ अन्य बातों को लिख दिया। क्यों उसको धो डाला? क्योंकि उस पांडुलिपि की उसको आवश्यकता ही नहीं थी, उस पुस्तक या साहित्य को उसकी आवश्यकता ही नहीं थी। मुख्यतया जो ताम पत्तों पर लिखा गया था, जो एक तरीके से पेड़ के पत्ते वगैरह भी रहते थे, उस पे भी लोग, पहले तो भाई ये था कि जैसे आज आप लोग कॉपी वापी रजिस्टर बनाते हो, उस तरीके की ये चीज़ें थी नहीं। ये तो पुर्तगालियों ने आपको दी गोवा में प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना करके। इसके पहले ये जो सब साहित्य लिखे जाते थे ये ताम्र पत्रों पर लिखे जाते थे। कभी कभी पेड़ के पत्तों पर भी चिट्ठी लिख दिया और चिट्ठी लिख के दे दिया कुछ। तमाम सारे रंग भी नहीं थे, पेन भी नहीं थे। इसी बारे में कहा जा रहा है। दूसरे के बारे में देखिए, एक सदी बाद अगर आप बाजार से कोई खाद्य पदार्थ खरीदते हैं, एक सदी बाद मतलब सौ वर्षों बाद, एक सदी का मतलब ये हुआ, बाजार से कोई खाद्य पदार्थ खरीदते हैं तो हो सकता है कि आपकी किस्मत अच्छी होती हो और दुकानदार वह वस्तु कागज में लपेट कर देता। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, यहाँ पे कहा जा रहा है एक सदी बाद अगर आप बाजार से कोई खाद्य पदार्थ खरीदते हैं तो हो सकता है कि आपकी किस्मत अच्छी होती और दुकानदार वस्तु कागज में लपेट कर देता। मतलब उस कागज का प्रयोग, देखिए हम उस कागज को सुखा रहे हैं और दूसरी साहित्य उस पर लिख रहे हैं, वो उतना मूल्यवान था हमारे लिए। लेकिन सौ साल बाद ये कह रहा है, इसमें सौ साल बाद कह रहा है कि शायद वह जो प्रतिलिपि थी, वह जो कागज था, उसका जो मूल्य था, ये देखिए उसका जो मूल्य था यानी उसकी जो उपयोगिता थी, उसकी जो वैल्यू थी, वो हमारे लिए घट गई। अब उसमें क्या है, जैसे किसी दुकान पे आप जा रहे हैं तो दुकानदार तमाम सारे कागजों में लपेट के आपको सामान दे रहा है। इसी परिप्रेक्ष्य में इस टाइटल को समझिए ना आप लोग, कागज का मूल्य, यानी पहले कागज का मूल्य क्या था, उसको सुखाया, सुखाने के बाद में उसको धरोहर समझ के उस पर लिखा चीजों को, फिर सौ साल बाद इसका कागज का क्या हुआ, महत्व तो गिर गया।
दुकानदार आपको सामान दे रहे हैं, आपने सामान लाया अपने घर पे, फिर कागज को फेंक दिया। क्यों? क्योंकि कागज का प्रयोग बहुतायत में होने लगा, बहुतायत में कागज आ गया, और पहले बहुतायत में कागज था ही नहीं। यही कहा जा रहा है यहाँ पे। तो तो कागज कब अधिक महंगा था और कब आसानी से उपलब्ध था? तेरहवीं शताब्दी में या चौदहवीं शताब्दी में? तो कागज ये जो तेरहवीं शताब्दी है इसमें महंगा था, इसमें इसकी उपयोगिता ज्यादा थी, और चौदहवीं शताब्दी में यानी एक सदी बाद चौदहवीं शताब्दी में इसका जो मूल्य था, इसकी जो उपयोगिता थी वो घट गई। और दुकानदार के माध्यम से उदाहरण भी यहाँ पे दिया गया, ठीक। तो कागज का मूल्य तेरहवीं शताब्दी में काफी ज्यादा रहा होगा, इसीलिए कागज की उपयोगिता ज्यादा रही होगी। जैसे अभी मान लो कि वर्तमान में ही आलू को आप ले लीजिए, आलू अगर आपके देश में एक रुपए बिकने लगे तो लोग खरीदेंगे ही नहीं। आ, चलो आलू एक रुपए में बिक रही है, क्यों खरीदें उसको। तो किसी वस्तु का अगर मूल्य गिर जाता है तो उसकी मांग कहीं ना कहीं, अगर कई बार देखो तो मांग भी घटती है, खरीद लेंगे एक रुपए का ही तो है। अब जैसे मांग बढ़ने की पता चल जाए कि भाई कल आलू दो रुपए हो जाएगी, तो फटाफट जैसे आप लोगों ने कोविड पीरियड में देखा है कि भाई बाजार बंद हो रही है, लॉकडाउन शुरू हो रहा है, दिल्ली में जितने मॉल्स वगैरह हैं, जनरल स्टोर हैं, रात में भीड़ लग गई और उसमें लॉकडाउन क्या, सारे लॉकडाउन उसमें टूट गए। एक एक मॉल्स में आप देखो कि कम से कम पाँच पाँच सौ लोग भरे पड़े हुए हैं, बिना, उस समय तो मास्क भी नहीं था, उस समय तो मास्क भी नहीं था, सोचिए आप। आइए आगे बढ़ते हैं। यही दिखाया गया समय के साथ साथ जो कागज है, कागज सस्ता होता चला गया और बड़े पैमाने पर उपलब्ध भी होने लगा। जब उपलब्ध होने लगा तो सस्ता हो गया। लोग धर्म ग्रंथ, शासकों के वृतांत, संतों के लेखन तथा उपदेश, अर्जियां, अदालतों के दस्तावेज, हिसाब और करों के खाते आदि लिखने में इसका उपयोग करने लगे। धनी व्यक्ति, पहले देखिए ऊपर देखिए, जो कागज है, अब कागज का उपयोग कई क्षेत्रों में किया जाने लगा। जैसे धर्म ग्रंथ भी लिखे जाने लगे, शासकों के वृतांत यानी जो शासक हैं उनके जो क्रियाकलाप हैं उसको भी लिखा जाने लगा, संतों के लेखन यानी जो तमाम प्रकार के संत हुए, चाहे वैष्णव हो चाहे शैव हो।
हैं, चाहे हिंदू हो, चाहे जैनी हो, चाहे बुद्धिज्म हो, उनके वृतांत भी लिखे जाने लगे। इसके अलावा उपदेश, जैसे महात्मा बुद्ध के उपदेश भी लिखे गए। अर्जियां, अगर कोई अर्जी दे रहा है किसी शासक के सामने, वो भी लिखे गए। अदालतों के दस्तावेज यानी अभिलेख, ये भी कागज में लिखे गए। हिसाब किताब, करों के खाते वही सब तैयार किए गए कागजों के ऊपर। अब क्या हुआ, अब उन कागजों की और भी तो महत्व कम हुई है। क्यों? क्योंकि अब कंप्यूटर आ गया, कंप्यूटर ने सारी जगह ले ली, तो कौन रखेगा वो हजारों बरसों के कागज। फिर फाइल देखो, उसमें एक क्लिक पे सारी चीजें मिल जा रही, सुरक्षित भी है, उसमें कोई चीज फट जाती है। धनी व्यक्ति, शासक जन, मठ, मंदिर। आगे देखिए, धनी व्यक्ति, शासक, मठ, मंदिर पांडुलिपियां एकत्र किया करते थे। धनी व्यक्ति, शासक जन, मठ और मंदिर पांडुलिपियां एकत्रित किया करते थे। जो धनी शासक होते थे, जो धनी व्यक्ति होते थे, जो शासक होते थे, जो मठ होते थे जहां पे धार्मिक क्रियाकलाप या गतिविधि को अंजाम देने वाले लोग होते थे, मंदिर के लोग जो होते थे, वो क्या करते थे, वे इन साहित्यों को, वे इन पांडुलिपियों को एकत्रित करने का काम करते थे। इन पांडुलिपियों को पुस्तकालयों तथा अभिलेखागारों में रखा जाता था। मतलब ये जो तमाम सारे तामपत्र हैं उन पर जो शासक से संबंधित या विभिन्न प्रकार की गतिविधियों से संबंधित लेख लिखे गए हैं, उनको ये लोग सहेजने का काम करते थे। और उनको ऐसा नहीं था कि उनको संरक्षित नहीं किया जाता, उनको संरक्षित किया जाता था, उनको पुस्तकालयों में, लाइब्रेरी में रखा जाता था इन पांडुलिपियों को। ठीक, इन पांडुलिपियों तथा दस्तावेजों से इतिहासकारों को बहुत सारी विस्तृत जानकारी मिलती थी, मगर साथ ही इनका उपयोग कठिन है। ये जो पांडुलिपियां थीं, ये जो दस्तावेज थे, ये जो अभिलेख थे, ये सब पुस्तकालयों में रखे हुए थे। अब इससे इतिहासकारों को बहुत सारी सहायता मिलती थी, लेकिन अब बहुत सारा दस्तावेज हो जाएगा तो दस्तावेज जाके बहुत सारे दस्तावेजों को इतिहासकार पढ़ेगा, उसके पास कितना समय है, कितना समय नहीं है, और किसी दस्तावेज में कैसी जानकारी है, ये है उसके लिए थोड़ा सा अब मुश्किल भी होने लगा। जैसे आप लोग दुकान पे जाते होंगे और दुकान बहुत ही एक तरीके से बड़ी दुकान होती होगी, तमाम सारे कलर के उसमें लाइट लगे होते होंगे, वो एक शर्ट निकाला, दूसरा निकाला, तीसरा निकाला। अब उसमें लाइट में कई बार ये होता है कि जो आपका दिमाग कर रहा है वो काम करना बंद कर दे, समझ में नहीं आता कि कौन सा शर्ट आपके लिए उपयोगी है, उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं।
वही यहाँ पे आपका साहित्यकार, यहाँ पे इतिहासकार आपका क्या हो रहा है, कंफ्यूज हो रहा है। जब लाइब्रेरी या पुस्तकालय में तमाम सारी किताबों का इसने भंडार देखा तो कंफ्यूज होगा, किसका अध्ययन करें, किसमें हमारे उपयोग की चीज मिले या ना मिले। आइए आगे बढ़ते हैं। बहुत महत्वपूर्ण बात है इसमें, बहुत उपयोगी बात है, यही सब तो यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है। आइए, उन दिनों छापे खाने तो थे, छापे खाने यानी प्रिंटिंग प्रेस तो थे, लेकिन इसलिए लिपिक या नकल नबीस हाथ से ही पांडुलिपियों की प्रतिकृति बनाते थे। हाँ, यहाँ पे ध्यान दीजिए, उन दिनों छापे खाने नहीं थे। यहाँ पे लिखा है उन दिनों छापे खाने नहीं थे। छापे खाने का मतलब क्या है? छापे खाने का मतलब प्रिंटिंग प्रेस से है। हम लोग जिस मध्यकाल की बात कर रहे हैं उस मध्यकाल में प्रिंटिंग प्रेस नहीं था, प्रिंटिंग प्रेस नहीं था भैया उस काल में, प्रिंटिंग प्रेस नहीं था। तो प्रिंटिंग प्रेस कब आया? प्रिंटिंग प्रेस तो आपको मिला कब? प्रिंटिंग प्रेस तो आपको मिला 1556 में, हालांकि मिल तो मध्यकाल में ही गया था। और 1556 में यह जो प्रिंटिंग प्रेस आपको मिला, यह किसने दिया था? यह पुर्तगालियों ने दिया था, यह यूरोपियों ने दिया था, और यूरोपियों में पुर्तगाल ने आपको दिया था। और यह जो प्रिंटिंग प्रेस है यह केवल गोवा में ही स्थापित हो रहा है, यह भी ध्यान रखिएगा। यह कहाँ स्थापित हो रहा है? गोवा में ही स्थापित हो रहा है। लेकिन इसके पूर्व तो प्रिंटिंग प्रेस था ही नहीं, यानी छपाई खाना था ही नहीं। तो जब छपाई खाना था नहीं तो इस समय जो लिपिक होते थे, लिपिक का मतलब ये होता था कि जो हाथ से लिखते थे, और इसके अलावा नकल बीस भी इनको कहा जाता था। ये तमाम सारी नकल भी तैयार करने का काम करते थे, ये रजिस्टर्ड तैयार करने का काम करते थे। दोनों अधिकारियों का नाम, दोनों कर्मचारियों का नाम समझते रहिएगा, नकल बीस या लिपिक। ये जो कार्यालय होता था उसमें रजिस्टर को तैयार करने का काम करते थे। ये कई बार आपसे पूछा है। अगर आपने कभी किसी मित्र के गृह कार्य की नकल उतारी है तो आप जानते होंगे कि यह काम आसान नहीं है। कभी-कभी आपको अपने मित्र की लिखावट समझ में नहीं आती होगी, आपको मजबूर होकर अंदाज ही लगाना पड़ता होगा कि क्या लिखा गया है। फलस्वरूप आपके लिखे फलस्वरूप आपके लिखे मित्र के लिखे हुए कुछ छोटे मोटे, मतलब यहाँ पे कुल मिला के यह कहा गया कि जैसे मान लीजिए कि उस समय लेखन कला का तो सबको ज्ञान नहीं था, लेकिन आपके मित्र ने आपको कुछ पत्र वगैरह लिख के दिया और हो सकता है कि आप उसको समझ ना पाए हो। वर्तमान में भी तो ऐसा होता है, कुछ बच्चों की लिखावट ऐसी होती है कि एक्सपर्ट उसको समझ ही नहीं पाते। अब समझ ही नहीं पाएंगे तो नंबर क्या देंगे? तो कम से कम लिखावट ऐसी होनी चाहिए कि शब्द तो पढ़ने में आ जाए। अगर शब्द भी नहीं पढ़ने में आ रहा है तो नंबर नहीं मिलेगा, ये भी आप लोग समझिए।
लेकिन लिखावट का मतलब ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा सुंदर लगे तभी नंबर मिलेगा। लिखावट का कुल मिला के मतलब ये है कि आपके जो शब्द हैं वो अस्पष्ट हैं, अगर आप पढ़ लेंगे तो दूसरा भी उसको कोई पढ़ लेगा। जिस तरीके से यहाँ पे लिखे हुए हैं, ला लिखा हुआ है, खा लिखा है, का लिखा हुआ है, जा लिखा है, स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, तो इसको क्या कोई भी पढ़ लेगा। तो इसी तरीके से आपको कैसा भी टेढ़ा मेढ़ा आप लिख रहे हैं, लेकिन जो शब्द की बनावट हो वो स्पष्ट हो, थोड़ा सा दूर दूर आपको लिखना है, मोटी पेन का थोड़ा सा प्रयोग करना है, सादी कॉपी में आपको लिखना है। यूपीएससी में सादी कॉपी में ही आपको लिखना पड़ेगा, स्टेट कमीशन नहीं है ये। स्टेट कमीशन में तो लाइनिंग वाली कॉपी मिल जाती है, लेकिन यूपीएससी में सादी कॉपी ऐसे मिलेगी। है, सादी कॉपी में लिखना थोड़ा सा और मुश्किल होता है, सीधी लाइन जा रही है नहीं जा रही, पाई रेखा खींच पा रहे हैं नहीं खींच पा रहे हैं। तो पहले से ही, अभी से ही आप लोग अभ्यास करना शुरू कर दीजिए, थोड़ा शब्दों को गोल मोल बटाने बनाने का प्रयास कीजिए, मोटी पेन का प्रयोग कीजिए, थोड़ा सा दूर दूर लिखिए, साफ साफ लिखिए, एक एक शब्दों को सोच सोच के लिखिए। जैसे आप यहाँ पे जा लिख रहे हो तो जा को इस तरीके से बनाओ कि स्पष्ट रूप से यहाँ पे दिखाई पड़े। अब यहाँ पे क्या लिखा गया, जहाज। भले ही ये बहुत अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन इतना स्पष्ट है कि कोई भी इसे देखेगा तो पढ़ लेगा, फिर वो आपका नंबर नहीं काटेगा। लेकिन अगर आपकी राइटिंग भी अच्छी बनती है, गोल मटोल शब्द आपके बनते हैं, तो वहां पे हो सकता है कि वह प्रसन्न हो जाए, वो इम्प्रेस हो जाए आपसे और एक आध दो नंबर अन्य लोगों से बढ़ा के दे दे। नहीं तो नंबर तो नहीं काटेगा, ये तो पक्का है। यही यहाँ पे कहा गया। चित्र नंबर एक, ये एक लघु चित्र की प्रकृति प्रतिकृति है, यानी लघु चित्र का एक रूप है। प्रतिकृति का मतलब ये है जो ये चित्र यहाँ पे आपको दिखाया गया, यह एक लघु चित्र की प्रतिकृति है जिसमें एक लिपिक किसी पांडुलिपि की नकल कर रहा है। अभी मैं आपको बताता हूं इसमें क्या कर रहा है। इसमें यह जो लिपिक है, जो एक तरीके से लिखने का काम करता है, जो नकल बीस है या लिपिक है, यह एक लघु चित्र की प्रतिकृति है, यानी लघु चित्र का दूसरा रूप है, छोटा रूप है, जिसमें एक लिपिक, लिपिक जो लिखाई का काम करता है, जिसको लिपिक कहा गया। पिछले पेज में हम लोगों ने देखा था लिपिक।
किसी पांडुलिपि की नकल कर रहा है, यानी कोई ऐसी चीज लिखी हुई है उसकी ये क्या कर रहा है, ये नकल कर रहा है। इस चित्र का आकार देखिए सेंटीमीटर है, दस दशमलव पांच से लेके सात दशमलव एक सेंटीमीटर है। इस छोटे आकार के कारण इसे लघु चित्र या मिनिएचर कहा गया। लघु चित्र की अंग्रेजी क्या होगी? मिनिएचर होगा। एक छोटा चित्र है, छोटे आकार का है, इसीलिए इसे लघु चित्र कहा गया। आइए देखते हैं, पहले इसको पढ़ लेते हैं, उसके बाद इसमें देखते हैं। इसे क्या कहा गया? इसे मिनिएचर कहा गया। कभी कभी इन लघु चित्रों का प्रयोग लेख में आई हुई पांडुलिपियों को स्पष्टता प्रदान करने के लिए किया जाता है। मतलब अगर चित्र के माध्यम से किसी चीज को आप देख लेंगे तो शायद और स्पष्ट रूप से उसको लिख देंगे, यही कहा जा रहा है इसमें। यह इतने सुंदर होते थे कि आगे चलकर संग्रहकर्ता अक्सर इन चित्रों को पांडुलिपियों में अलग करके बेचने लगे थे। यानी जैसे मान लो कि यहाँ पे यह एक चित्र है और कोई चीजें लिखी भी हैं तो स्पष्ट रूप से आपकी समझ में आ जाता है। एनसीईआरटी की यही खासियत है, टेक्स्ट बुक में ये चीजें नहीं मिलती हैं आपको। यही पे यहाँ कहा भी जा रहा है। लेकिन आगे चल के क्या हुआ कि जो चित्रात्मक पांडुलिपियां थीं, जो लिखित पांडुलिपियां नहीं थी, जो चित्रात्मक थीं, जिसमें चित्र के माध्यम से किसी विषय को समझाया जा रहा है, उसको अलग कर दिया इतिहासकारों ने और लेखन कला को अलग कर दिया। यही कहा जा रहा है। आइए देखते हैं इसमें, इस चित्र को आप लोग देखिए। ये देखिए, अब अब ध्यान से आप लोग जो पांडुलिपि पांडुलिपि शब्द का प्रयोग बार बार किया गया, मैंने समझाया, लेकिन इसको आप लोग यहाँ पे देख लीजिए। अब देखिए यहाँ पे इसके पास ये आपको दो किताब ली हुई ये दिखाई पड़ रहा होगा। यही है, इसमें इसमें कुछ कुछ के जो पेज होंगे वो थोड़ा सा उसमें बदलाव होगा, उसमें परिवर्तन होगा, कुछ के नवीन होंगे थोड़ा सा। अब यही ये कहना चाह रहा है यहाँ पे, ये देखिए दोनों को लिया हुआ है और पढ़ रहा है। एक छोटा सा चित्र है जिसे उपचित्र कहा गया। ये लेखक ही है, ये इतिहासकार ही है, बहुत ध्यानमग्न अवस्था में यहाँ पे है। ठीक, आगे बढ़ते हैं भैया। अब इस चित्र में थोड़ा सा और स्पष्ट होगा। आइए देखते हैं क्या स्पष्ट हो रहा है, क्या स्पष्टीकरण यहाँ पे दिया जा रहा है।
ये देखिए, ये चित्र नंबर आपको दो दिखाई पड़ रहा है। ये चित्र देखिए, इसमें इसमें ये एक तरीके से जो विदेशी <laughs> भाषा है, चाहे उर्दू हो, चाहे फारसी हो, चाहे तुर्की हो, इसी भाषा में लिखा हुआ दिखाया गया है। मुख्यतः उर्दू भाषा में लिखा हुआ है। उर्दू जैसा ही तो लग रहा है ना, अंग्रेजी तो नहीं लग रहा है या हिंदी लग रहा है आप लोगों को? कौन सी भाषा लग रही है? ये मुस्लिम संप्रदाय की तो भाषा लग रही है ना, इतना तो स्पष्ट है ही। अब आइए देखते हैं इसमें ये लिखावट की विभिन्न प्रकार की शैलियों के कारण फारसी और अरबी पढ़ने में कठिनाई हो सकती है। यानी लिखावट की कई स्टाइल होती हैं, कई शैलियां होती हैं उसमें। जैसे किसी में आप फारसी भाषा में कोई लिख रहे हो, किसी में अरबी भाषा में लिख रहे हो, तो समझने में दिक्कत हो सकती है किसी इतिहासकार को, अगर उस भाषा को वो नहीं जानेगा, उसकी लिखावट को नहीं जानेगा तो। ये देखिए एक लिपि यहाँ पे आ रही है, इस लिपि का नाम क्या है? नस्तलिक लिपि। बाईं ओर से नस्तलिक लिपि में क्या किया जा रहा है? बाईं ओर से, मतलब इधर से लिखना शुरू किया जा रहा है, इधर से लिखना शुरू किया जा रहा है और दाईं तरफ चल रहे हैं हम लोग। ऐसा तो नहीं है ना इस लिपि में कि इधर से लिखना शुरू हो रहा है और बाईं तरफ चल रहे हो। तो इसमें नस्तलिक लिपि में क्या है? बाईं ओर से वर्ण में जोड़कर धारा प्रवाह रूप में लिखे जाते हैं। फारसी अरबी जानकारों के लिए इस लिपि को पढ़ना आसान होता है। मतलब ये जो नस्तलिक लिपि है इसको ध्यान रखिएगा, इसमें बाईं तरफ से चीजों को लिखा जाता है। इधर से लिखना शुरू होगा और इधर से लिखते हुए इधर यानी दाहिनी तरफ को हम जाएंगे। और जो अरबी और फारसी लोग हैं उनके लिए इस लिपि को समझना आसान होता है, हम लोगों के लिए भी तो आसान होता है ना। इसके अलावा देखिए ये सिकस्त लिपि है, एक दूसरी लिपि है, इसको लिख लीजिएगा। नस्तलिक लिपि में किस तरफ से लिखा जाता है, वहीं यहाँ पे सिकस्त लिपि है। इसमें देखो, इसमें दाईं ओर से लिखना, इधर से प्रारंभ किया जा रहा है और बाईं ओर को आप आ रहे हो, दाईं ओर से अधिक सघन संक्षिप्त तरीके से इसको लिखा जा रहा है। मतलब काफी गहराई में लिखा जा रहा है और काफी संक्षिप्त में कोई चीज लिखी जा रही है। किसमें? सिखस्त में। तो इस नस्तलिक लिपि को समझना आसान होगा क्योंकि इसमें विस्तृत रूप में किसी चीज को लिखा जा रहा है और बाईं तरफ से दाहिनी तरफ की तरफ लिखा जा रहा है। और इसमें सिखस्त लिपि में क्या लिखा जा रहा है? इसमें दाहिनी से बाईं तरफ को लिखा जा रहा है और इसमें एक तरीके से बहुत कठिन शब्दों का चयन किया जा रहा है, तो आसान नहीं होगा इसको समझना नस्त सिकस्त लिपि को। तो दो लिपि के बारे में लिख लो। नस्तलिकी, नस्तलिक लिपि में बाईं ओर से दाईं ओर लिखा जाता था। लिखिए जल्दी से, नस्तलिक लिपि, इसमें बाईं ओर से दाईं ओर लिखा जाता था। दूसरा लिखिए सिकस्त लिपि, सुना भी नहीं होगा इन शब्दों को। इसमें दाहिनी से बाईं ओर की तरफ लिखा जाता था। आगे बढ़ते हैं, आइए देखते हैं आगे। पांडुलिपि की प्रतिलिपि बनाने में भी कुछ कुछ यही होता था, मतलब परेशानी आ जाती थी। प्रतिलिपियां बनाते हुए लिपिक छोटे मोटे फेरबदल करते चलते थे। भाई अगर किसी पुस्तक प्रतिलिपि यानी पुस्तक या साहित्य, ये समझिए आप लोग साफ साफ शब्दों में। अब लिपिक अगर कोई प्रतिलिपि बनाता था, प्रतिलिपि का मतलब जैसे एक पन्ना हो गया उसमें दूसरा पन्ना, तीसरा पन्ना, चौथा पन्ना अगर जोड़ता जा रहा है, तो अब वो विभिन्न प्रकार के अध्ययनों को किया है साहित्यों का या तमाम सारे अभिलेखों का, उसी में नई चीजों को जोड़ता जा रहा है। कई बार इसमें कठिनाई भी होती थी, कहीं कोई शब्द, कहीं कोई वाक्य इधर उधर हो जाता था उसमें। सदी दर सदी प्रतिलिपियों की भी प्रतिलिपियां बनती रहीं, मतलब प्रतिलिपि के ऊपर प्रतिलिपि, फिर उसके ऊपर, तमाम सारे प्रतिलिपियों का विकास हो गया। और अंततः एक ही मूल ग्रंथ भिन्न भिन्न प्रतिलिपियां एक दूसरे से बहुत ही अलग हो गईं। इसका मतलब क्या है, जैसे बाबरनामा लिखा गया, जैसे अर्थशास्त्र लिखा चाणक्य ने, तो उसको क्या किया गया, उसकी कई प्रतिलिपियां तैयार की गई। पूछो कैसे? जैसे अर्थशास्त्र का कई भाषाओं में अनुवाद किया गया, बाबरनामा का कई भाषाओं में, कभी फारसी, कभी तुर्की, कभी अरबी, कभी अंग्रेजी। तो एक ही साहित्य की कई सारी साहित्य तैयार हो गई, कई भाषा में तैयार हो गई। ये सब काम किस, किसने किया? अंग्रेजों ने किया। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना करके किया, क्योंकि अंग्रेजों की तो भाषा अंग्रेजी थी और भारत की जो साहित्य थी वो या तो फारसी में लिखी हुई थी या संस्कृत में या कुछ अन्य भाषाओं में लिखी हुई थी। अब अंग्रेजों के पल्ले ये साहित्य पढ़ते ही नहीं थे। अब ऐसे में उन इन जितनी भी साहित्य थी, प्रतिलिपियां थी, उनका अंग्रेजी भाषा में अनुवाद करवाया, तो फिर बहुत सारे साहित्य हो गए। यही यहाँ पे कहा जा रहा है। इससे बड़ी गंभीर समस्या उत्पन्न हो गई, क्योंकि आज हमें लेखक की मूल लेखक की मूल पांडुलिपि शायद ही कहीं मिलती है, यानी जो मूल पांडुलिपि है वह शायद ही कहीं मिले। तो मूल पांडुलिपि नहीं मिली, यानी जो लेखन क्रिया शुरू हुई, जो इतिहास लेखन शुरू हुआ, वो वास्तविक लेखन थोड़ा ना होगा, वो तो आभासी होगा, वो तो कल्पनाशील होगा। क्योंकि क्या होगा, जैसे कोई अनुवादित पुस्तक है उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अंतर तो आएगा ना। जैसे मान लीजिए एक पुस्तक है, आप लोग पढ़ते हैं, संविधान की पुस्तक है, जो सबसे चर्चित पुस्तक है संविधान की। एक पहले डी डी बसु की पुस्तक आती थी, अब इस समय लक्ष्मीकांत साहब की एक पुस्तक है। तो लक्ष्मीकांत साहब ने हिंदी में ही सबसे पहले पुस्तक लिखा, बाद में अंग्रेजी में उस पुस्तक को लिखा नहीं, ट्रांसलेट करवाया।
तो ट्रांसलेट अगर करवाया जाएगा तो भाई अब जैसे गूगल से कुछ शब्दों को लिया, कुछ को ट्रांसलेट किया, उसमें विशेषज्ञों को लगाया, तो वास्तविक रूप से वही ट्रांसलेट एज इट इज तो नहीं होगा ना, कुछ तो परिवर्तन आएगा, उसका मूल स्वरूप सामने निकल के नहीं आएगा, उसका भाव निकल के आएगा। यही यहाँ पे कहा जा रहा है। हमें बाद में लिपिकों द्वारा बनाई गई प्रतिलिपियों पर ही पूरी तरह निर्भर रहना पड़ता है, इसलिए इस बात का अंदाजा लगाने के लिए कि मूलतः लेखक ने क्या लिखा है, आइए देखते हैं थोड़ा आगे बढ़ के। मतलब थोड़ा सा जो प्रॉब्लम आई, इतिहासकारों को एक ही ग्रंथ की विभिन्न प्रतिलिपियों का अध्ययन करना पड़ता था। अब जैसे एक प्रतिलिपि आपके सामने हो, एक किताब हो आपके सामने, और यह स्पष्ट हो कि इसी किताब को पढ़ना है, तो एक दो एक दो बार पढ़ लेंगे, तीन बार, चार बार, दस बार पढ़ लेंगे, लेकिन कई किताबें हैं और आप लोग कभी मार्केट में निकले, वहां पे किसी ने कुछ और किताबें बता दी, फिर किसी ने कुछ और बता दी, तो क्या हो जाता है, सस्पेंस हो जाता है, डाउट हो जाता है कि भाई फलाने तो ये अभी ये भी पढ़ना पड़ेगा। तो थोड़ा सा मैं किताबों के बारे में आप लोगों को बताऊंगा कि वास्तव में अगर आप लोग मार्केट में हैं तो यहाँ से पढ़ाई तो कीजिए, लेकिन एक आध दो किताबों को भी पढ़ना पड़ेगा, ज़्यादा नहीं पढ़ना पड़ेगा। मैं आप लोगों को बताऊंगा जल्दी से ही किसी दिन, हालांकि बहुत दिनों से यह वादा है, तो इसी महीने में जल्दी से ही आपको यह बात बताऊंगा। <clears throat> कई बार लेखक स्वयं भी समय समय पर अपने मूल वृत्तांत में संशोधन करते रहते हैं। चौदहवीं शताब्दी के इतिहासकार, एक इतिहासकार बहुत बड़ा इतिहासकार है जियाउद्दीन बर्नी, इसकी एक पुस्तक है, इसकी पुस्तक का नाम है तारीख ए फिरोज शाही। तारीख ए फिरोज शाही इसकी पुस्तक है, तारीख ए फिरोज शाही इसकी पुस्तक है। इसकी एक और पुस्तक है जिसका नाम है फतवा ए जहांदारी, ये इसी जियाउद्दीन बर्नी की पुस्तक है। ये कम से कम दिल्ली सल्तनत के नौ सुल्तानों का शासनकाल यह देखता है। जियाउद्दीन बर्नी सामान्य इतिहासकार नहीं है, ने अपना वृतांत पहली बार तेरह सौ छप्पन ईस्वी में लिखा था और दूसरी बार इसके दो वर्ष बाद भी एक वृतांत लिखा। दोनों में अंतर है। जैसे हमने इसकी पुस्तक का नाम बताया, एक तारीख है फिरोज शाही, एक फतवा ए जहांदारी है, तो दोनों पुस्तकों में बहुत सारा अंतर है। हालांकि इसने दिल्ली सल्तनत के आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक गतिविधियों के बारे में ही लिखा है इस पुस्तक में, लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर तक इतिहासकारों को पहली बार वाले वृतांत की जानकारी ही नहीं थी। यानी उन्नीस सौ इकहत्तर में जब हम लोग एक तरीके से आज़ादी के बाद जब उन्नीस सौ इकहत्तर का समय आया तो इतिहासकारों को पहली बार वाले वृतांत, यानी जैसे अर्थशास्त्र मूल रूप में नहीं मिला, ये तारीख फिरोज शाही मूल रूप में नहीं मिला, इससे संबंधित जो आभासी ग्रंथ थे वो मिले, तो प्रॉब्लम होगी क्योंकि इतिहास का मूल स्वरूप निकल के ही नहीं आएगा। यह पुस्तकालयों के विशाल संग्रहों में कहीं दबा पड़ा था।
क्योंकि पुस्तकालय लाइब्रेरियां बन गई, बड़े बड़े पुस्तकालय बन गए, अब वो कहाँ पड़ा हुआ है। जैसे अभी मान लीजिए कि आप अभी अपनी कोई खेतौनी, कोई नकल लेने जाइए तहसील में, तो तहसील में एक तहसील में कितने गांव हैं और उस गांव में कितने घर हैं और एक घर का कितना दस्तावेज है, आपके पिता के पिता की कौन सी जमीन है, कौन सा बाग है, नकल लेने जाइए तो वो मिलता ही नहीं है। अगर वो फट गया होगा तो फट गया होगा, नहीं तो हो सकता है उसका कोई टुकड़ा मिले तो परेशानी तो होगी, क्योंकि स्पष्ट चीज निकल के ही नहीं आई। वही चीज यहाँ पे भी कहा जा रहा है। आइए आगे बढ़ते हैं। नए सामाजिक और राजनीतिक समूह, इनके बारे में देखते हैं हम लोग। नए सामाजिक और राजनीतिक समूह कैसे इस काल में बन रहे हैं, इसको थोड़ा सा देखते हैं हम लोग। तैयार हो जाइए आप लोग, पानी वानी पी लीजिए थोड़ा सा, पढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। हम्म सात सौ से सत्रह सौ पचास के बीच के इतिहास का अध्ययन हम लोग कर रहे हैं। ये मध्यकालीन भारतीय इतिहास है। सात सौ से सत्रह सौ पचास के बीच के हजार वर्षों का अध्ययन इतिहासकारों के आगे भारी चुनौती रखता है। भाई इतने साल का इतिहास, लगभग लगभग एक हजार वर्ष का इतिहास लिखना कोई आसान काम नहीं है। अभी आपसे ही कह दिया जाए कि एक हजार वर्ष का जरा इतिहास लिख के दिखाइए तो कितना चैलेंजिंग काम होगा ये। इसके इनपुट ही जल्दी से नहीं मिलेंगे, इसके स्रोत ही नहीं मिलेंगे।
मुख्य रूप से इसलिए कि इस पूरे काल में बड़े पैमाने पर और अनेक तरह के परिवर्तन हुए, कई तरीके के परिवर्तन हो रहे हैं, राजनीतिक, सांस्कृतिक, आर्थिक, प्रशासनिक। वो कैसे कैसे परिवर्तन हुए, कौन राजा हुआ, कैसी उसकी गतिविधि थी, कैसे उसके अधिकारी थे। इस काल में अलग अलग समय पर नई प्रौद्योगिकी के दर्शन भी होते हैं। कृषि के क्षेत्र में किसी तकनीक का विकास हो रहा है, प्रशासन के क्षेत्र में किसी तकनीक का विकास हो रहा है। प्रारंभ में कुछ और थी, बाद में कुछ और हो गई। जैसे सिंचाई में रहट हमने आपको बताया था, पतंजलि के महाभाष्य को उसमें रहट का उल्लेख मिलता है। फिर हर्षवर्धन का भी जो साहित्य है उसके दरबार में जो बाण भट्ट रहते थे वहां भी रहट का उल्लेख मिलता है। कताई में चरखे और युद्धों में आग्नेय शास्त्र यानी अस्त्र शस्त्र, बारूद वाले हथियार, आग्नेय शास्त्र का इस्तेमाल था। इस उपमहाद्वीप में नई तरह का खान पान भी आया था, जैसे आलू, मक्का, मिर्च, चाय, काफी, ये सब पुर्तगालियों ने लाया, भारत में पहले नहीं था। पुर्तगाली तो आ गए ना चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में। चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी का इतिहास तो हम पढ़ ही रहे हैं, उसके बाद का भी इतिहास पढ़ रहे हैं। इसीलिए अब ये खान पान में परिवर्तन आ रहा है, आपको आलू मिल जा रही है, मक्का मिल जा रहा है, मिर्च मिल जा रही है, चाय, काफी, ये सारी चीजें मिल रही है, ये तमाम सारे परिवर्तन आ रहे हैं। तमाम तरीके के खेती किसानी की गतिविधियों में भी परिवर्तन आ रहा है। तो ये आसान नहीं है इतिहास लिखना, बहुत परिवर्तनशील चीजें हैं यहाँ पे। और ये जो परिवर्तन आ रहा है अध्याय पाँच में, छः में, सात में, इन सारी चीजों के बारे में हम लोग जाने भी कि कैसे कैसे परिवर्तन आ रहा है। इस युग में लोगों की गतिशीलता, एक स्थान से दूसरे स्थान पर आना जाना भी बहुत बढ़ गया था। गतिशीलता का मतलब यही हुआ, लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक आ जा रहे हैं। अब ऐसे में आने जाने के संसाधन क्या हैं, उसमें कैसे परिवर्तन आया। अवसर की तलाश में लोगों के झुंड के झुंड दूर दूर की यात्राएं करते थे। अवसर की तलाश में आप लोग कहिए कि रोजगार की तलाश में, जैसे आपको पता चला है कि इलाहाबाद से ज़्यादा सिलेक्शन होता है, वो सिलेक्शन प्राप्त करने वाला चौराहा है। और इलाहाबाद में भी सबसे ज़्यादा कहाँ से सिलेक्शन होता है, तो उसी क्षेत्र में आप जाएंगे ना। ऐसे ही मुखर्जी नगर के परिप्रेक्ष्य में भी है, ये सिलेक्शन देने वाला एक तरीके से यूपीएससी के परिप्रेक्ष्य में देश का सबसे बड़ा चौराहा है। यहाँ का भ्रमण आप लोग जरूर कीजिएगा। अगर यहाँ नहीं रह रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ पे आइए, घूम के जाइए, मुखर्जी नगर देखिए, इससे भी आप में एक नया ओज, नया उत्साह आएगा। यहाँ पे कैसे स्टूडेंट भागते हैं।
चाय हाथ में लिए रहेंगे लेकिन खड़े होके उसको नहीं पिएंगे, वो सीधे पीते हुए निकलेंगे। समय नहीं है किसी के पास। कितनी गतिशीलता है, यही कहा जा रहा है। इस उपमहाद्वीप में अपार संपदा और अपना भाग्य गढ़ने के लिए अपार संभावनाएं हैं। जो भारतीय उपमहाद्वीप है इसमें अपार संभावनाएं हैं। ये अपनी योग्यता के आधार पर अपने आप को आप ias बना सकते हैं, अपनी मेहनत के आधार पर, अपने एफर्ट के आधार पर। आपको प्रकृति ने ये सारी चीजें दी हैं कि आप मेहनत करके अपने आप को स्थापित कर सकते हैं। इस काल में जिन समुदायों को, ये देखिए आपको एक चित्र है यहाँ पे, किसका चित्र है ये? ये तो हमें यहाँ पे एक पहिया, हाँ इधर देखते हैं, एक पहिया है। ये क्या है? एक पहिया है और इसमें लकड़ी लगी हुई है। इधर भी लकड़ी है और इधर भी लकड़ी ही लगी हुई है और इसमें भी लकड़ी लगी हुई है। क्या लगी हुई है? लकड़ी लगी हुई है। अब इसका प्रयोग किस परिप्रेक्ष्य में किया जा रहा है? व्यापार के परिप्रेक्ष्य में किया जा रहा है। ये बैलगाड़ी है, इसी को कई क्षेत्रों में कई तरीके से जानते हैं, कहीं पे इसे लड़िया बोलते हैं, कहीं पे वैसे मुख्य रूप से इसे बैलगाड़ी ही बोला जाता है। अब यहाँ पे पीछे एक तरीके से यहाँ पे बास्केट टोकरी होगी, यहाँ पे बैल होंगे, यहाँ पे इसको चलाने वाला व्यक्ति यहाँ पे बैठा होगा। इससे क्या होगा, अब जैसे सर पे लोग रख के किसी सामान को ले जाते थे और व्यापार करते थे, अब यहाँ पे रख लेंगे तो व्यापार में क्या आएगी, परिवर्तन आएगा या गतिशीलता आएगा। वही बात यहाँ पे इसको इस चित्र के माध्यम से दिखाया गया है। आठवीं सदी से चौदहवीं सदी के बीच में यह नाम आमतौर पर योद्धाओं के उस समूह के लिए प्रयुक्त होता था। यानी ये जो राजपूत समुदाय था, ये जो राजपुत्र यानी राजा का पुत्र होता था, इसका किस परिप्रेक्ष्य में इसका प्रयोग किया जा रहा है? राजपुत्र यानी राजा का पुत्र या राजपूत। इससे यह साबित होता है कि यह जो वर्ग था, यह जो कौश थी, ये क्या थी, ये जो जाति थी, यह जो वर्ग था समाज का, यह योद्धा वर्ग था। इससे यही साबित होता है। योद्धाओं के लिए ऐसे शब्द का प्रयोग किया जाता है, उस समूह के लिए प्रयुक्त होता है जो क्षत्रिय वर्ण होने का दावा करते थे, राजपूत।
राजपूत शब्द के अंतर्गत केवल राजा और सामंत वर्ग ही नहीं थे, बल्कि वे सेनापति और सैनिक भी आते थे जो पूरे उपमहाद्वीप में अलग अलग शासकों की सेनाओं में सेवारत थे। लीजिए, अब राजपूत में ऐसा नहीं कि केवल राजपूत है, राजपूत में वैसे लोग भी हैं जो सेनापति के रूप में हैं, कमांडर इन चीफ के रूप में हैं, सेनानी के रूप में हैं, वह भी राजपूत वर्ग में शामिल हैं। कवि और चारण राजपूतों की आचार संहिता, प्रबल पराक्रम और स्वामी भक्ति का गुणगान करते थे। जो इनके दरबार में तमाम सारे कवि होते थे, यानी लेखक होते थे, यह अपनी आचार संहिताओं में, अपने साहित्य में इन राजपूतों की शक्तियों का महिमा मंडन भी करते थे। इस युग में राजनीतिक दृष्टि से महत्व हासिल करने के अवसरों का लाभ जैसे मराठों ने उठाया था, सिखों ने उठाया था, जाटों ने उठाया था, ये सब अब अपने आप को योद्धा वर्ग के रूप में स्थापित करेंगे। ये अहोम जो असम के क्षेत्र में हैं, ये जो कायस्थ हैं, मुख्यतः लिपिक और मुंशियों का कार्य करने वाली जाति आदि समूहों ने भी उठाया। ये भी अपने आप को योद्धा वर्ग में स्थापित करने का प्रयास कर रहे हैं। ये सब भी राजपूतों के अलावा भी। इस पूरे काल के दौरान क्रमशः जंगलों की कटाई हो रही थी और खेती का इलाका बढ़ता जा रहा था, जंगल साफ हो रहे थे, कृषि योग्य भूमि का क्या हो रहा था, इलाका बढ़ता जा रहा था, यानी विस्तार हो रहा था। कुछ क्षेत्रों में यह परिवर्तन अन्य क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक तेजी से हो रहा था। जैसे कुछ क्षेत्र में यह परिवर्तन तेजी से हो रहा है। क्यों तेजी से हो रहा है? हो सकता है वहां का जो शासक हो वो सशक्त हो, वो मजबूत हो और वहां के लोग भी मजबूत हों। जैसे मान लीजिए कि पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, कोई छोटी होती है, कोई बड़ी होती है। जैसे एक गांव के परिप्रेक्ष्य में आप देखिए, उस गांव में कई घर हैं और एक घर हो सकता है कि वह ज़्यादा क्रियाशील हो, ज़्यादा एक्टिव हो, उसके जो घर हैं वो पक्के बने हो, नौकर चाकर भी हों। क्यों? क्योंकि वो एक्टिव हैं लोग, वो एफर्ट कर रहे हैं, वो ऐसा नहीं कि बैठे हुए हैं। यही यहाँ पे भी कहा जा रहा है। पर्यावास में परिवर्तन, पर्यावास यानी आवागमन, कोई एक स्थान पे है दूसरे स्थान पे जा रहा है, तो इसे क्या कहा गया? पर्यावास में परिवर्तन के कारण कई वनवासियों को मजबूर होकर अपना स्थान छोड़ना पड़ा। कुछ और वनवासी जमीन की जुताई करने लगे और कृषक बन गए। यानी जो वनवासी लोग होते, जो आदिवासी लोग होते हैं, वो अपने क्षेत्रों को छोड़कर दूसरे क्षेत्र में जा रहे हैं, वहां पे भी वो कैसा काम कर रहे हैं, जुताई का काम कर रहे हैं। ये कृषक बन गए, कृषकों के ये नए समूह बन गए। ये क्षेत्रीय बाजार मुखियाओं, पुजारियों, मठों, मंदिरों से प्रभावित होने लगे।
इन चीजों से ये प्रभावित होने लगे। वे बड़े और जटिल समाजों के अंग बन गए। ये लोग भी उन्हें कर चुकाने पड़ते थे, स्थानीय मालिक वर्ग की बेगारी करनी पड़ी थी। बेगारी का मतलब क्या होता था? जो स्थानीय शासक होते थे, ये जो छोटे वर्ग के लोग होते थे, इनकी बेगारी करते थे, यानी इनके दरबार में श्रम करने का काम करते थे निःशुल्क। परिणाम स्वरूप किसानों के बीच आर्थिक और सामाजिक अंतर उभरने लगे, यानी कौन किसान बड़ा है, कौन शक्तिशाली है। पहले तो क्या होता था कि वैश्य वर्ग के लोग ही मुख्यतः व्यापार और खेती करने का काम करते थे, फिर शूद्र भी करने लगे। अब क्या हुआ, अब ब्राह्मण, अब क्षत्रिय, अब वैश्य, अब शूद्र, सब लोग खेती और किसानी करने लगे। तो यह स्पष्ट ही नहीं होता कि वास्तव में कृषक कौन है। तो फिर कृषक एक नवीन वर्ग बन गया। जैसे जैसे समाज में अंतर बढ़ने लगे, लोग जातियों और उपजातियों में बंटने लगे। कि पूर्व मध्यकाल में हुआ, कई नवीन प्रकार की जातियों का विकास हुआ, जातियों में भी उपजातियों का विकास हुआ। उनकी पृष्ठभूमि और व्यवसाय के आधार पर उन्हें समाज में ऊंचा या नीचा दर्जा मिलने लगा। ऐसे ही तो हुआ, समाज में उनको जो दर्जा मिला उनके व्यवसाय के आधार पर मिला, उनके क्रियाकलाप के आधार पर मिला। ये दर्जे अस्थायी नहीं थे। किसी जाति विशेष के सदस्यों के हाथों में कितनी सत्ता, प्रभाव और संसाधनों का नियंत्रण है, इसके आधार पर उसके दर्जे बदलते रहते हैं। आज भी तो बदलता है। जैसे वर्तमान में आप लोग देख रहे होंगे कि मुलायम सिंह यादव, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यादव हैं लेकिन वो सिंह का प्रयोग कर रहे हैं। तमाम सारी जो क्षेत्रीय जातियां हैं, जो निम्न वर्ग की जातियां हैं, वो भी अपने नाम के आगे सिंह लगा रही हैं। भले ही भाई सिंह तो मुख्यतया क्या है भाई, ये जो उत्तर प्रदेश और बिहार के जो क्षत्रिय वर्ग के लोग हैं वो अपने नाम के लास्ट में सिंह लगाते हैं, वो उनकी टाइटल है। क्यों? क्योंकि उनका वैसा कर्म है। लेकिन अब जैसे मान लीजिए कि वो क्षत्रिय लोग हैं और उन्हीं तरीके से कोई दूसरे वर्ग के लोग काम कर रहे हैं, तो वो भी अपने नाम के अंत में सिंह लगाने लगे। यानी कर्म के आधार पर क्या बनने लगा, वर्ग बनने लगा। किसी अन्य क्षेत्र में कोई और अपने सदस्यों के व्यवहार का नियंत्रण करने के लिए जातियां स्वयं अपने अपने नियम बनाती हैं। जैसे ब्राह्मण वर्ग के लोग अपना नियम बनाते हैं, मुस्लिम अपना, सिख अपना, जाट के लोग अपना, गुर्जर के लोग अपना, त्यागी के लोग अपना नियम बनाते हैं, मराठी लोग अपना नियम कानून बनाते हैं, बौद्ध धर्म के लोग अपना, जैन धर्म के लोग अपना। आज भी है ऐसा।
आज भी तो हैं, जैसे मुल्ला हो गए, मौलवी हो गए, संत हो गए, शंकराचार्य हो गए, ये नियम और कानून को समय समय पर व्याख्यायित करते रहते हैं, परिभाषित करते रहते हैं। इन नियमों का पालन जाति के बड़े बड़े बुजुर्गों की एक सभा करवाती थी। जो बुजुर्ग लोग होते थे वही इसको व्याख्यायित करने का भी काम करते थे, वही इसको लागू करवाने का भी काम करते थे। कुछ इलाकों में जाति पंचायत इन्हें कहा गया, पंचायत कहा गया, या कई प्रकार की जाति पंचायत इनको कहकर पुकारा गया। लेकिन जातियों को अपने निवास के गांव के रिवाजों का पालन भी करना पड़ता था। जो रीति रिवाज होते थे उनका पालन पोषण करना पड़ता था। इसके अलावा कई गांवों पर मुखियाओं का शासन होता था। मिल मिलाकर वे किसी राज्य की एक छोटी इकाई पर भर होती थी। यानी ये जो तमाम सारी जातियां हैं और जाति से संबंधित गांव हैं, ये कई गांव मिलकर एक राज्य के रूप में भी स्थापित हो रहे हैं, ये भी यहाँ पे कहा गया है। क्षेत्र और साम्राज्य, क्या-क्या क्षेत्र हैं और क्या-क्या साम्राज्य हैं, इस अध्याय में इसको हम लोग पढ़ते हैं। कैसे कैसे क्षेत्र हैं और कैसे कैसे साम्राज्य हैं इसमें। आइए आगे बढ़ते हैं। चोल अध्याय दो में हम लोग चोल, जो दक्षिण भारत का एक साम्राज्य है चोल साम्राज्य, उसका अध्ययन करेंगे। अध्याय तीन में हम लोग मुख्यतया तुगलक, जिसकी स्थापना गयासुद्दीन तुगलक ने की, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक उसमें शासक के रूप में थे, उसका अध्ययन करेंगे। अध्याय चार में हम लोग मुगलों का अध्ययन करेंगे। बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब का अध्ययन करेंगे। बड़े बड़े राज्यों के अंतर्गत कई सारे क्षेत्र आ जाते हैं, उनका भी अध्ययन करेंगे। दिल्ली के सुल्तान गयासुद्दीन बलबन, देखिए गयासुद्दीन बलबन का समय काल क्या है, बारह सौ छाछठ से बारह सौ सतासी का है। कि प्रशंसा में एक संस्कृत प्रशस्ति, प्रशस्ति के उदाहरण के लिए अध्याय दो में इसको हम लोग पढ़ेंगे। कैसे गयासुद्दीन बलबन का महिमा मंडन किया गया है, एक प्रशस्ति के रूप में देखेंगे, एक अभिलेख के रूप में देखेंगे। उसे एक विशाल साम्राज्य का शासक बताया गया, इसमें इसका महिमा मंडन किया गया और कहा गया कि यह है भारत के एक विशाल साम्राज्य का, विशाल क्षेत्र का शासक था। कौन? गयासुद्दीन बलबन। और यह जो गयासुद्दीन बलबन था, यह है गुलाम वंश का नौवां शासक था। इसके बाद में इसका पुत्र कैकूबाद आता है और लास्ट वाला जो शासक है उसका नाम है क्यूमर्स, वो भी इसी का पुत्र है।
जो पूर्व में बंगाल गौड़ से लेकर, मतलब इसका जो साम्राज्य था, देखिए बंगाल से, बंगाल के गौड़ से लेकर पश्चिम में अफगानिस्तान के गजनी गज्जन तक फैला हुआ था और जिसमें संपूर्ण दक्षिण भारत द्रविड़ भी आ जाता था और गौड़, आंध्र प्रदेश, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात आदि सब भिन्न भिन्न क्षेत्रों के लोग इसमें रहते थे। यानी यह देखिए, यह जो भारत था, यह जो भारत है, ये इसमें गजनी भी शामिल है बलबन के समय में, इसमें ये कश्मीर भी शामिल है, इसमें ये द्रविड़ लोग भी यानी दक्षिण भारत के लोग भी शामिल हैं, इसमें ये पूरी तरीके से बंगाल भी शामिल है इस बलबन के साम्राज्य में। ऐसा इसका महिमा मंडन किया गया है। आइए देखते हैं इस चित्र के माध्यम से। देखिए, ये देखिए, यह इसका साम्राज्य है, यह है इसका साम्राज्य यहाँ पे दिखाया गया है। इसके साम्राज्य में ये पूरा क्षेत्र शामिल है, इसके साम्राज्य में यह है पूरा क्षेत्र शामिल है। ये देखिए, ये सिंधु नदी का पूरा क्षेत्र शामिल है, ये ये पूरा जम्मू कश्मीर, राजस्थान, गुजरात शामिल है, द्रविड़ प्रदेश, दक्षिण भारत का प्रदेश शामिल है, ये बंगाल, बिहार, जितने भी प्रदेश हैं, ये पूरा प्रदेश इस बलबन के उसमें शामिल है। मानचित्र के शिहाबुद्दीन उमरी द्वारा रचित मसाली के अवसर में ममालिक अनुसार मोहम्मद तुगलक के राज्यकाल में दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत आने वाले प्रांत, यानी यह है तीसरा मानचित्र है। और इसमें कहा जा रहा है कि वो तो बलबन का मानचित्र था, लेकिन इसमें कहा जा रहा है कि मिस्र के शिहाबुद्दीन उमरी द्वारा रचित, मिस्र का एक साहित्यकार है, मानचित्रकार है, जिसका नाम है शिहाबुद्दीन उमरी, इसी ने यह नक्शा बनाया हुआ है। और इसने यह नक्शा कहाँ बनाया हुआ है? इसने अपनी पुस्तक मसालिक में बनाया हुआ है, मसालिक अल अबसर में यह चित्र बनाया हुआ है। और यह है मोहम्मद बिन तुगलक का यह साम्राज्य है, यह है मोहम्मद बिन तुगलक का साम्राज्य है, बहुत विस्तृत साम्राज्य है। अब इसमें जैसे नंबर एक दो तीन इसके बारे में बताया गया है, आइए देखते हैं कुछ खास खास इसमें क्षेत्रों का नाम यहाँ पे देख लेते हैं, कौन कौन से नाम इसमें प्रसिद्ध शामिल हैं, इसको देखिए आप लोग, समझते हैं इसको हम लोग। इसमें सिविस्तान शामिल है, तो सिविस्तान कहाँ है? ये एक तरीके से ये उत्तर पश्चिमोत्तर प्रांत में स्थित है, इधर इधर स्थित है बिल्कुल सिविस्तान। इसमें उच्च भी शामिल है, ये भी यहीं स्थित है। मुल्तान भी पश्चिमोत्तर है, कलानौर भी पश्चिमोत्तर क्षेत्र है।
जहां पे अकबर ने अपना राज्याभिषेक शायद यहीं कराया था, कलानौर में ही। लाहौर, समाना, ये पाकिस्तान के सारे क्षेत्र हैं, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से मिले जुले क्षेत्र हैं, ये इसके राज्य में था मोहम्मद बिन तुगलक के। सरस्वती, कुहराम, हांसी और उसके बाद में दिल्ली, ये उत्तर प्रदेश का बदायूं, कन्नौज, ये सब मोहम्मद बिन तुगलक के साम्राज्य में शामिल था। कड़ा मानिकपुर, ये इलाहाबाद का क्षेत्र है। फिर अवध का क्षेत्र, बिहार, लखनौती, लखनौती कौन है? लखनौती इस समय बंगाल की राजधानी है ये। जाजनगर, जाजनगर उड़ीसा में है, मालवा मध्य प्रदेश में है। ये सारे क्षेत्र मोहम्मद बिन तुगलक के साम्राज्य में थे। इसके अलावा गुजरात इसमें शामिल था, देवगिरी यहीं शामिल था, देवगिरी अलग क्षेत्र है ये, इसके साम्राज्य में शामिल था। देवगिरी को इसने राजधानी भी बनाया था। तेलंगाना, तैलंग, द्वार समुद्र और मावर जो पांड्यों की राजधानी थी, ये भी मोहम्मद बिन तुगलक के ये साम्राज्य में ये सारे क्षेत्र शामिल थे। ये मोहम्मद बिन तुगलक के ये सब प्रांत हैं, ये सारे प्रांत हैं, ये इसमें दिखाया गया है, सारे को हमने बताया। आगे बढ़ते हैं। आप क्या समझते हैं शासक ऐसे दावे क्यों करते थे? शासक अपनी राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक बातों को बढ़ा चढ़ा के क्यों पेश करते थे? अपने को शक्तिशाली साबित करने के लिए, अपने को स्थापित करने के लिए यह काम करते थे। आइए आगे बढ़ते हैं। इतिहासकार जो ये शासक हैं, इनके विजय अभियानों के इन दावों को अतिशयोक्तिपूर्ण मानते थे। साथ ही वे यह भी समझने की कोशिश में भी लगे थे कि शासक लोग इस उपमहाद्वीप में भिन्न भिन्न भागों पर अपने अधिकार का उल्लेख क्यों करते रहते हैं। जो इतिहासकार हैं, इतिहासकार ये कहते थे कि जो शासक हैं, जैसे मान लो शासकों ने किसी क्षेत्र पर आक्रमण किया और उस शासक को पराजित भी नहीं किया, तब भी कुछ शासक ऐसे थे कि आक्रमण करने के बाद में यह दिखा दिया कि भाई हमने उस क्षेत्र के राजा को पराजित कर दिया, उस क्षेत्र के राजा को नतमस्तक कर दिया और वो हमारा पैबोस करने लगा, चरण चुंबन करने लगा, सजदा करने लगा हमारे सामने, उसको बढ़ा चढ़ा के दिखा दिया और क्या पता कि उस राजा के ऊपर उसने आक्रमण भी ना किया हो।
ऐसा भी तो हो सकता है। और इतिहासकार जो है, जो बौद्धिक वर्ग के लोग हैं, वो कहते हैं कि उसका सबूत दीजिए, और फिर सबूत नहीं मिलता तो इतिहासकार कहते हैं कि भाई इन बातों को बढ़ा चढ़ा के फिर क्यों दिखाते हो। तो इसका मतलब वो अपना महिमा मंडन करना चाह रहा है, वो शासक, वो राजा। भाषा तथा क्षेत्र, आइए देखते हैं। सन 1318 की बात है, चौदहवीं शताब्दी का प्रारंभिक समय। एक कवि है जिसका नाम है अमीर खुसरो। अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में रहा, बलबन के दरबार में रहा, अन्य तुगलक शासकों के भी यह दरबार में दरबार में नहीं रहा, और रहा भी, कई बार रहा भी। कई शासकों का इसने कार्यकाल देखा। अमीर खुसरो ने इस बात पर गौर किया कि इस देश के हर क्षेत्र, जो भी इसका क्षेत्र है, कि एक अलग भाषा है। दक्षिण की अलग भाषा है, पूर्व की अलग भाषा है, उत्तर की एक अलग भाषा है, मध्य की अलग, पश्चिम की एक अलग। ये है कभी अमीर खुसरो ने यह बात कही, और है भी, आज भी तो है। कहीं पे सिंधी बोली जाती है, कहीं पे लाहौरी, कहीं पे कश्मीरी बोली जाती है, कहीं पे द्वार समुद्री दक्षिण में कर्नाटक में बोली जाती है, तेलंगानी आंध्र प्रदेश में बोली जाती है, गुजरी भाषा गुजरात में बोली जाती है, मलबारी भाषा तमिलनाडु में बोली जाती है, गौड़ी बंगाल में बोली जाती है, बंगाल की राजधानी भी गौड़ थी। अवधी पूर्वी उत्तर प्रदेश में बोली जाती है, जिस क्षेत्र के हम लोग हैं। हिंदवी कहाँ बोली जाती है? दिल्ली के आसपास के क्षेत्र में हिंदवी भाषा बोली जाती है। हरियाणा का कुछ क्षेत्र इसमें आ जाएगा, इसमें मथुरा का क्षेत्र, मथुरा में तो हालांकि ब्रज भाषा चलती है। दिल्ली के आसपास क्षेत्रों में। अमीर खुसरो ने आगे बतलाया कि इन भाषाओं के विपरीत एक भाषा संस्कृत भी है। जो ये भाषाएं हैं इनके विपरीत एक भाषा और है संस्कृत, जो किसी विशेष क्षेत्र की भाषा नहीं है। यह एक प्राचीन भाषा है जिसे केवल ब्राह्मण जानते हैं, आम जनता नहीं जानती इसे। मतलब इन क्षेत्रीय भाषाओं के अलावा यह अमीर खुसरो कहता है कि एक अलग भाषा भी है जिसका नाम संस्कृत है, और संस्कृत इतनी कठिन है कि इसका प्रयोग आम लोग कर नहीं पा रहे हैं, इसका प्रयोग आम लोग नहीं कर पा रहे हैं। जो बौद्धिक लोग हैं वह इसका प्रयोग करते हैं। यह बात भी सही है। ये अमीर खुसरो यह बात कह रहा है। आगे देखिए, अमीर खुसरो द्वारा उल्लिखित भाषाओं की एक सूची बनाइए। बना लेंगे, इस सूची में क्या है भाई? कहीं पे अवधी भाषा का इसने प्रयोग किया, कहीं पे गौड़ भाषा का इसने प्रयोग किया, कहीं पंजाबी भाषा का इसने प्रयोग किया, संस्कृत भाषा का इसने प्रयोग किया और उसको एक विशिष्ट भाषा के रूप में स्थापित किया। यही तो आपको बनाना है। और एक सूची उन भाषाओं के नामों की बनाइए जो उनके द्वारा उल्लिखित क्षेत्रों में आज बोली जाती हैं, उनकी भी तो वही तो भाषाएं हैं जो ये कह रहा है अमीर खुसरो, वही तो वर्तमान में भी बोली जाती हैं। जो नाम एक से हैं उन्हें रेखांकित कीजिए और उन और जो नाम भिन्न हैं उनके चारों ओर घेरा का चित्र बनाइए। कीजिएगा आप लोग ऐसा। क्या आपने ध्यान दिया है कि समय के साथ साथ भाषाओं के नाम थोड़ा सा बदल गए हैं, परिवर्तित हो गए हैं? हाँ, परिवर्तित होते हैं कई बार। आइए देखते हैं। सन 700 तक कई क्षेत्रों के अपने अपने भौगोलिक आयाम तय हो चुके थे। कई क्षेत्रों के कई क्षेत्रों के 700 तक अपने अपने भौगोलिक आयाम तय हो चुके थे। यानी उस भौगोलिक क्षेत्र में कौन सा शासक है, उसकी क्या क्रियाविधि है, यह बताया जा चुका था। उसकी अपनी भाषा क्या है, उसकी अपनी सांस्कृतिक विशेषता क्या है, यह स्पष्ट हो गया था 700 ईस्वी तक क्षेत्रों के, जैसे अवध क्षेत्र की, जैसे गौड़ क्षेत्र की, जैसे द्रविड़ क्षेत्र की, जैसे गुजरात क्षेत्र की भाषा और सांस्कृतिक जो गतिविधि है वह स्पष्ट हो चुकी थी, वो क्लियर हो चुकी थी। अध्याय 9 में आपको इनके बारे में बताएंगे और अधिक जानकारी मिलेगी। ये क्षेत्र विशेष शासक राजवंशों से भी जुड़ गए थे। इन राज्यों के बीच काफी टकराहटें चलती रहती थी। कभी कभी चोल, खलजी, तुगलक और मुगल जैसे राजवंश अनेक क्षेत्रों में फैला एक विशाल साम्राज्य भी खड़ा कर लेते थे। भाई जो चोल, ये एक तरीके से बाहुबली शासक थे, काफी शक्तिशाली शासक होते थे। खिलजियों में अलाउद्दीन खिलजी, तुगलकों में फिरोज शाह तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, ये बहुत शक्तिशाली शासकों में से इनके नाम आते हैं। काफी इन्होंने अभियान किए। मुगलों के बारे में भी यही कहा जा रहा है। सभी साम्राज्य समान रूप से स्थिर या सफल नहीं हो पाते थे। अब जैसे साम्राज्य तो बना लिया, लेकिन वो समान रूप से नहीं चलते थे, स्थिर नहीं रहते थे, पतन भी उनका हो जाता था। उदाहरण के लिए अध्याय 3 और अध्याय 4 की तालिका 1 की तुलना देखेंगे हम लोग, पढ़ेंगे आगे चल के। खिलजी और मुगल वंश के शासन कितनी कितनी अवधि तक चले। जैसे जो खिलजियों का शासन था वह 1290 में प्रारंभ हुआ, 1320 में समाप्त हुआ खिलजियों का शासन।
और मुगलों का शासन जैसे 1526 में स्थापित हुई औरंगज़ेब की मृत्यु 1707 में हो जाती है। हालाँकि माना जाता है कि अठारह सौ सत्तावन में मुगल सत्ता समाप्त हुई। 1526 से अठारह सौ सत्तावन तक मुगल सत्ता थी। खिलजी का एक छोटा सा ही समय काल है, 1290 से 1320, और मुगलों का बहुत बड़ा शासनकाल है, कई सौ वर्षों का शासनकाल है। अठारहवीं सदी में मुगल वंश पतन के ढलान पर था। अठारहवीं सदी का मतलब क्या हुआ? सत्रह सौ सत्तावन, अट्ठावन, अठारह सौ के आसपास। और कहीं ना कहीं आप लोग देख लेंगे तो 1803 ईस्वी में जो दिल्ली है, जहां पे मुगल बादशाह है, उसको एक तरीके से कब्जे में ही ले लिया अंग्रेजों ने। वेलेजली का समयकाल ये चल रहा है, जो गवर्नर जनरल है। अंग्रेजों ने मुगल सत्ता पे, अब एक तरीके से जो मुगल शासक है वो केवल प्रतीक के रूप में रह गया है, वो गौरव के रूप में है, उसमें कोई शक्ति नहीं है। यही यहाँ पे कहा जा रहा है अठारहवीं सदी में। हालांकि ये उन्नीसवीं सदी प्रारंभ हो गई, लेकिन 1803 वह तिथि है जिस पर प्रॉपर कब्जा कर लेता है अंग्रेज मुगलों के ऊपर, इसीलिए हमने इस तिथि को बताया। फलस्वरूप क्षेत्रीय राज्य फिर से उभरने लगे। अब मुगलों की जो शक्ति थी वह अठारहवीं शताब्दी में मुगल शासक कमजोर हो गए औरंगजेब के बाद। तो धीरे धीरे हैदराबाद नामक नवीन राज्य का विकास हुआ आसफ जहां के नेतृत्व में, या निजामुल मुल्क के नेतृत्व में, या चिंगिस खां के नेतृत्व में। उसके बाद में आप लोग देखेंगे तो अवध नामक राज्य का विकास हुआ सयादत खां के नेतृत्व में। बंगाल में बंगाल में नवीन सत्ता का विकास हुआ, बंगाल के राज्य की स्थापना हुई मुर्शिद कुली खां के नेतृत्व में। इसी प्रकार से अन्य राज्य भी आए, जैसे जौनपुर भी है, ये तमाम सारे राज्यों का विकास हुआ। लेकिन बरसों से जो सर्व क्षेत्रीय साम्राज्यों का शासन चल रहा था, यानी इतने बड़े साम्राज्य का शासन बरसों से, कई सौ वर्षों से चल रहा था, उससे क्षेत्रों की प्रकृति काफी बदल गई थी। कई छोटे बड़े राज्यों का शासन चलता रहा और उन राज्यों की बहुत सी बातें इस उपमहाद्वीप के अधिका अधिकतर भाग पर फैली। इन क्षेत्रों को विरासत में मिली थी, यानी जो छोटे छोटे क्षेत्र थे उन छोटे छोटे क्षेत्रों की अपनी एक पहचान थी। ऐसा नहीं कि इस समय ही थी, इसके पूर्व भी थी। तो यहाँ पे जो शासक स्थापित हुआ उसको ये सारी चीजें किसमें मिली? विरासत में मिली। इस तथ्य का पता हमें उन कई परंपराओं से भी लगता है जो इन क्षेत्रों में उभरी थी। इन परंपराओं में कुछ एक दूसरी से भिन्न और कुछ एक समान थी। ऐसी परंपराएं हमें प्रशासन, अर्थव्यवस्था, प्रबंधन, उच्च संस्कृति तथा भाषा के संदर्भ में मिलती हैं।
जो विशेषताएं हमें मिलती हैं वह किस क्षेत्र में मिलती हैं? प्रशासन के क्षेत्र में, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में, संस्कृति के क्षेत्र में, भाषा के क्षेत्र में विशेषताएं मिलती हैं। सन 700 से लेकर 1750 के बीच हजारों वर्षों में इन विभिन्न क्षेत्रों की प्रकृति एक दूसरे से कटकर एक दूसरे से कटकर अलग अलग नहीं पनपी थी, काफी जुड़ी हुई थी चीजें। हालांकि उनके चरित्र की अपनी विशेषताएं बनी रहीं, मगर समन्वय की सर्वक्षेत्रीय ताकतों का प्रभाव उन पर पड़ा था। अब जैसे मान लो इस क्षेत्र में कोई बड़ा शासक जाएगा, इनके ऊपर आक्रमण करेगा, तो वह अपनी संस्कृति, वह अपनी विचारधारा, वो अपने प्रशासन को स्थापित करने का प्रयास करेगा ना, तो इनके ऊपर भी क्या पड़ेगा, उस केंद्रीय शक्ति का प्रभाव पड़ेगा। पुराने और नए धर्म, यानी प्राचीन काल के जो धर्म थे और नवीन धर्मों का कैसे विकास हुआ, इसको हम लोग देखते हैं थोड़ा सा। इतिहास के जिन हजारों वर्षों की पड़ताल हम लोग कर रहे हैं, 1707 से सत्रह सौ सत्तावन की जो इतिहास की पड़ताल हम लोग कर रहे हैं, इनके दौरान धार्मिक परंपराओं में कई बड़े परिवर्तन आए थे। धर्म के क्षेत्र में कई परिवर्तन आए इस एक हजार वर्ष के अंदर में। दैविक तत्व में लोगों की आस्था कभी-कभी बिल्कुल ही वैयक्तिक स्तर पर होती थी। दैविक तत्व यानी देवता में या ईश्वर में। अब जैसे वर्तमान में भी क्या है, कुछ लोग विश्वास करते हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं। कहते हैं हमें ईश्वर दिखाई नहीं पड़ता तो हम क्यों विश्वास करें, वो नास्तिक हो गए। और जो बौद्ध धर्म और जैन धर्म है वो नास्तिक ही है। इसके पहले जो वैदिक धर्म था वो आस्तिक था, वो ईश्वर की सत्ता में विश्वास करता था। तो वो तो धर्म है। बहुत सारे लोग भी हैं कि जो नास्तिक हैं। आस्था का स्वरूप सामूहिक भी होता है, मतलब एक समूह कई बार आपको ऐसा मिलेगा कि वो सिख धर्म को बढ़ाना चाहते हैं, कोई बौद्ध, कोई जैन, कोई हिंदू धर्म को बढ़ाना चाहता है, कोई इस्लाम को, कोई ईसाई को बढ़ाना चाहता है। किसी दैविक तत्व में सामूहिक आस्था यानी धर्म, आस्था यानी धर्म प्रायः स्थानीय समुदायों के सामाजिक और आर्थिक संगठन से संबंधित होते थे। जो आस्था का विषय होता था और जो धर्म का विषय होता था वह स्थानीय समुदायों के सामाजिक और आर्थिक संगठन से संबंधित होती थी। जैसे जैसे इन समुदायों का सामाजिक संसार बदलता गया, जैसे जैसे ये श्रेष्ठ होते गए, वैसे वैसे इनकी आस्थाओं में परिवर्तन होता गया। अब अभी आप ईश्वर में विश्वास करते होंगे, आप बालक हैं, आपकी उम्र कम है, लेकिन धीरे धीरे हो सकता है कि आपकी ईश्वर में आस्था ज्यादा बढ़ जाए। लेकिन कई बार तमाम सारी ट्रेजेडी का भी सामना व्यक्ति को करना पड़ता है और उस समय व्यक्ति चाहता है कि अगर ईश्वर है तो वह जो ट्रेजेडी है उससे उसको उबारे। ऐसे में ईश्वर तो प्रकट होता नहीं।
तो फिर वो व्यक्ति क्या होगा, वो नास्तिक की तरफ उसका झुकाव होता चला जाएगा। और ये समय के साथ साथ होता है, ये अनुभव कराता है, ऐसा नहीं कि व्यक्ति शुरू में ही हो जाता है। जैसे अशोक के बारे में देखते होंगे, प्रारंभ में शैव धर्म का अनुयायी था, बाद में बौद्ध धर्म का अनुयायी हो गया। ऐसे बहुत सारे लोग हैं। वैसे ही हम लोग अपने परिप्रेक्ष्य में भी समझ सकते हैं इस बात को। आज हम जिसे हिंदू धर्म कहते हैं, जो हिंदू धर्म है, जो ब्राह्मण धर्म है, हिंदू धर्म है, उसमें भी इसी युग में महत्वपूर्ण बदलाव आए थे। इन परिवर्तनों में कुछ थे नए, जैसे नए देवी देवताओं की कुछ पूजा अर्चना होने लगी, इसमें परिवर्तन के रूप में यह सामने आया। राजाओं द्वारा मंदिरों का निर्माण किया जाने लगा। समाज में पुरोहितों के रूप में ब्राह्मणों का बढ़ता महत्व। तीन बातें हैं, नए नए देवी देवता क्षेत्रीय, कोई बाबा आ गए हैं, कोई आसाराम बापू जी आ गए, कोई अन्य भी देवी देवता, रामदेव जी भी आ गए, इनमें भी व्यक्ति की श्रद्धा बढ़ने लगी। ऐसे भी समझ सकते हैं आप। अब ये क्या करेंगे, ये तमाम सारे मंदिरों, मठों, विहारों की भी स्थापना करेंगे। समाज में पुरोहित के भी कई वर्ग आ गए, पहले ब्राह्मण ही था, अब उससे संबंधित भी कई वर्ग आ गए इसमें। संस्कृत ग्रंथों के ज्ञान के कारण समाज में ब्राह्मणों का बड़ा आदर होता था, क्योंकि संस्कृत में संस्कृत मुख्यतया किसको आती थी, इन्हीं ब्राह्मणों को आती थी। और ब्राह्मणों ने एक तरीके से जो साहित्य लिखा उसके आधार पर इनका बड़ा आदर किया जाता था, इनको सम्मानित निगाहों से देखा जाता था, इनके संरक्षक थे। नए नए शासक जो स्वयं प्रतिष्ठा की चाह में थे, इन संरक्षकों का समर्थन होने के कारण समाज में इनका दबदबा और बढ़ गया, इन वर्गों का, ब्राह्मण वर्ग का। इस युग में यानी मध्य युग में एक महत्वपूर्ण परिवर्तन भक्ति के क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगी। भक्ति के क्षेत्र में भक्ति की अवधारणा के रूप में परिवर्तन आया। जो भक्ति आंदोलन हुआ, सूफियों ने किया, जो हिंदू संतों ने किया, इसी भक्ति आंदोलन का भी हम लोग अध्ययन करेंगे शायद आठवें अध्याय में। ये जो हमने आपको बताया था ईश्वर वाले उसमें उसमें इसका हम लोग अध्ययन करेंगे। इसमें ईश्वर की कल्पना एक ऐसे प्रेमल इष्ट देवी देवता के रूप में की गई, प्रेम के रूप में। मतलब ईश्वर क्या है, जैसे मीराबाई है, मीराबाई ने क्या ईश्वर को अपना प्रेमी माना? यही तो है ना। इसमें कई सूफी संत आए, नाम देव, एकनाथ, तुकाराम है, ये ईश्वर को क्या मान रहे हैं? अपना प्रेमी मान रहे हैं। यही कहा जा रहा है प्रेमल इष्ट देवी देवता के रूप में। अब देवी देवता किसके रूप में आ गए? हमारे प्रेमी के रूप में आ गए। मीरा ने कहा कि मैं मैं तो श्री कृष्ण संग राची, ये सारी चीजें जिस तक पुजारियों के विशद कर्मकांड के बिना ही भक्त स्वयं पहुंच सके। अब इसमें क्या हुआ, जो भक्ति संत थे, जो सूफी संत थे, इन्होंने अपने गायन के माध्यम से, अपने नर्तन के माध्यम से, अपने अन्य माध्यमों से ये ईश्वर तक पहुंचने की बात करने लगे। ये पूजा पाठ जब तक की बात नहीं करते थे, गायन के माध्यम से, नर्तन के माध्यम से, बंधन के माध्यम से ये ईश्वर तक पहुंचने की बात करने लगे। इस विषय में और साथ ही दूसरी परंपराओं के बारे में आपको अध्याय आठ में जानकारी मिलेगी। उसमें धर्म का विस्तृत रूप से हम लोग अध्ययन करेंगे, भक्ति का। यही वह युग था, यानी मध्यकाल ही वह युग था जिसमें इस महाद्वीप यानी भारतीय महाद्वीप में नए नए धर्मों का आगमन हुआ। इसी समय कुरान भी आया, यानी इस्लाम भी आया आपके क्षेत्र में, इससे पहले नहीं था। भारत में पहले पहल, पहले पहल सातवीं सदी में आया, 712 में ही तो आया। अरबों ने आक्रमण करके सिंध पर कब्जा कर लिया 712 ईस्वी में, तो इस्लाम आ गया। उसके बाद में तुर्क आए, मोहम्मद गोरी आया, उसके पहले महमूद गजनवी आया था। तो इस्लाम आया, तो इस्लाम आया तो उनकी भाषाएं आई, उनका धर्म आया, उनके सांस्कृतिक क्रियाकलाप भारत में आए। और भारत में ग्रहणशीलता की बात पाई जाती है। भारतीय संस्कृति की ग्रहणशीलता एक मुख्य विशेषता है, इसीलिए हमने इन सभी बातों को स्वीकार भी किया। आगे बढ़ते हैं। जो मुस्लिम आए वो कुरान शरीफ का संदेश लेके आए। कुरान क्या है? ये इस्लामिक ग्रंथ है, ये विधिक ग्रंथ है, जैसे हमारी मनुस्मृति है, रामायण है, महाभारत है, वैसे कुरान है। ये सातवीं शताब्दी में आया था और इस्लाम धर्म को व्यापारियों ने लाया था। ध्यान रखिएगा आप, सर्वप्रथम व्यापारियों ने लाया था। मुसलमान कुरान शरीफ को अपना क्या मानते हैं? धर्म ग्रंथ मानते हैं। केवल एक ईश्वर अल्लाह की सत्ता को स्वीकार करते हैं, केवल एक ईश्वर की सत्ता को स्वीकार करते हैं, अल्लाह की सत्ता को स्वीकार करते हैं। इसमें प्रेम, करुणा और उदारता अपने में आस्था रखने वाले हर व्यक्ति को गले लगाता है, चाहे वो उस व्यक्ति की सामाजिक पृष्ठभूमि कुछ भी रही हो।
मतलब अगर निम्न वर्ग का लोग है, निम्न वर्ग का व्यक्ति है, उच्च वर्ग का व्यक्ति है, तभी अगर वो इस्लाम धर्म का अनुयायी है तो वह दूसरे व्यक्ति को क्या सोच के गले लगाता है? वो प्रेम के परिप्रेक्ष्य में, वो करुणा के परिप्रेक्ष्य में, वो दया के परिप्रेक्ष्य में, वो काफी उदार है। अब जैसे इसी कुरान को क्या करते हैं हमारी समाज के जो मुल्ला मौलवी लोग हैं, वो तोड़ मड़ोड़ के पेश करते हैं, जबकि और पेश करके उसको कहते हैं नहीं इस्लाम में यह नहीं लिखा, कुरान में यह नहीं लिखा, शरा में यह नहीं लिखा, शरीयत में यह नहीं लिखा। लेकिन देखो यहाँ पे एनसीईआरटी में क्या लिखा, प्रेम की बात, आपसी प्रेम की बात, कभी इस्लाम किसी को तोड़ने की बात नहीं करता, करुणा की बात करता है, दया। मतलब कोई अगर परेशान है, द्रवित अवस्था में है, तो उसके ऊपर दया कीजिए, उदारता दिखाइए आप, ये इस्लाम कहता है। कई शासक इस्लाम और इसके विद्वान धर्मशास्त्रियों और न्यायशास्त्रियों अर्थात उलेमा, देखो यही बात है, उलेमा को संरक्षण देते हैं। हिंदू धर्म की ही भांति इस्लाम के अनुयायी अपने धर्म को अलग अलग तरह से व्याख्या करते हैं, वही बात। और जब व्याख्या करेंगे तो विसंगति आएगी, क्योंकि व्याख्या तो अपने हिसाब से करेंगे ना। मुसलमानों में भी कुछ शिया थे जो पैगंबर साहब के दामाद अली को मुसलमानों को विधि सम्मत स्वीकार करते थे। जो मोहम्मद साहब मैं आपको पढ़ाऊंगा, जिनका जन्म 570 ईस्वी में होता है, तो उन्हीं के दामाद थे जिनका नाम है अली। उन्हीं का दामाद, उन्हीं के दामाद थे जिनका नाम क्या है, जिनका नाम है अली। और करबला का जब युद्ध हुआ तो करबला के युद्ध में खलीफाओं ने इन अली को पराजित कर दिया। और ये जो अली थे इनके भाई का नाम हुसैन था। तो मुस्लिम संप्रदाय में भी आज जब ताजिया निकलती है तो चूंकि ये इस्लाम धर्म के जो पैगंबर मोहम्मद साहब थे उनके दामाद थे, और तुर्कों ने इनकी हत्या कर दी करबला के मैदान में, तो आज जब ताजिया निकालते हैं तो आप लोग देखते हैं या हुसैन या हसन या हुसैन या हुसैन या अली, मतलब ये पुकारा जाता है, उन्हीं की यादों में ही तो ये होता है। इसके बाद में पैगंबर साहब के बाद में ये अली साहब आए और इनको करबला के मैदान में एक तरीके से पराजित कर दिया। इसके बाद में यह जो इस्लाम है ये खलीफाओं के हाथ में आ गया। अब खलीफा लोग इस्लाम धर्म के मुख्य अनुयायी बन गए, ये अपने हिसाब से इस्लाम को आगे बढ़ाने लगे, इस्लामी न्याय सिद्धांत को आगे ये बढ़ाने लगे। विशेषकर भारत में जो हनफी और सफ़ी, ये दो एक तरीके से सिद्धांत है। इस्लामिक न्याय के परिप्रेक्ष्य में दो सिद्धांत हैं, एक हनफी और दूसरा सफ़ी। ये विभिन्न परंपराओं में भी कई महत्वपूर्ण अंतर रहे हैं। ऐसे ही धर्म सिद्धांतों तथा रहस्यवादी विचारों को लेकर विभिन्नताएं देखने को मिलता है। इसमें कुल मिला के यह बताया गया कि जैसे इस्लाम भी आया तो इस्लाम में भी कालांतर में कई प्रकार का विभाजन देखने को मिला। पहले तो इस्लाम ही शिया और सुन्नी में विभाजित हो गया, और भारत में अगर इस्लाम का सुन्नी वर्ग आ रहा है या शिया वर्ग आ रहा है तो उसके अपने अपने अलग अलग सिद्धांत हैं कानून के क्षेत्र में और धर्म के क्षेत्र में भी।
और इसका मतलब ये हुआ कि इस्लाम में भी कई तरीके की फूट आपको दिखाई पड़ेगी। अब कुछ लोग कहेंगे जैसे सुन्नी है तो वो थोड़ा कट्टर है, कहेंगे नहीं इस्लाम हमारा है। जो शिया है कहेंगे नहीं इस्लाम की आध्यात्मिकता को आगे हम बढ़ा रहे हैं, तो उसके असली वारिस हम हैं। तो आपस में ही यह जो लड़ाई होती है, जैसे हिंदू मुस्लिम में लड़ाई होती है, वैसे मुस्लिम मुस्लिम में शिया और सुन्नी में लड़ाई होती है। समय और इतिहास के कालखंडों पर विचार करते हैं। समय और इतिहास के कालखंडों पर, समय का मतलब जो तिथि क्रम है और कालखंड मतलब प्राचीन भारत, आधुनिक भारत, मध्यकालीन भारत, और मध्यकालीन भारत में भी जैसे दिल्ली सल्तनत, मुगल सल्तनत, ठीक। इसके बारे में आइए हम लोग देखते हैं क्या कहा गया है। इतिहासकार समय को केवल घड़ी या कैलेंडर की तरह नहीं देखते, कैलेंडर या घड़ी की तरह नहीं देखते, केवल घंटों की तरह नहीं देखते, दिन या वर्षों की बीतने के स्वरूप में भी नहीं देखते। उनका नजरिया यह है कि समय सामाजिक और आर्थिक संगठन में आने वाले परिवर्तनों को झलकाता है। जैसे आप लोग समय देखकर ऑफिस जाते हैं तो इतिहासकार का कहना है समय का तात्पर्य यह नहीं है, समय का मतलब यह है कि जब किसी समय में कोई बहुत बड़ा परिवर्तन होता है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, तो समय का मतलब उस परिवर्तन से है, ये इतिहासकार कहते हैं। समय यह दिखलाता है कि विचारों और विश्वासों में कितना अस्थायित्व रहा है। यानी एक समय यह बताता है कि जो विचार हैं, जो सिद्धांत हैं, जो राजनीतिक तत्व हैं, जो प्रशासनिक तत्व हैं, वो कितने अस्थायी रहे। जैसे मान लो कि जैसे शेरशाह ने जो आर्थिक व्यवस्था का निर्माण किया वर्तमान में चल रही है, अलाउद्दीन खिलजी ने जो बाजार व्यवस्था दी जो वर्तमान में चल रही है, अंत्योदय योजना और कौन कौन सी योजना, ये उसी की तो है। तो इतिहासकार का मानना यह है समय हमें यह दिखाता है। यदि अतीत को समान विशेषता रखने वाले कुछ बड़े बड़े हिस्सों, युगों या कालों में बांट दिया जाए तो समय का अध्ययन कुछ आसान हो जाता है। इनका यह भी कहना है कि जो प्राचीन भारत का इतिहास है उसको कई तिथि तिथियों में बांट दिया गया तो उसका अध्ययन क्या हो जाता है, आसान हो जाता है, इसीलिए बांटा भी जाता है कई खंडों में। आगे बढ़ते हैं। 19वीं सदी के मध्य में अंग्रेज इतिहासकारों ने भारत के इतिहास को तीन युगों में बांटा। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिएगा। तीन युगों में बांटा 19वीं सदी में अंग्रेजी इतिहासकारों ने। किसको? भारत को हिंदू में बांटा, मुस्लिम में बांटा और ब्रिटिश में बांटा। अब यह जो इतिहास का विभाजन है यह सांप्रदायिक विभाजन है।
ये क्या है? यह सांप्रदायिक विभाजन है। ये कैसा विभाजन है? यह सांप्रदायिक विभाजन है। और आधुनिक भारत की जो एनसीईआरटी हमने पढ़ी थी उसके दूसरे अध्याय, दूसरे या तीसरे अध्याय में हम लोगों ने पढ़ा था कि इस तरीके का भारत का जो विभाजन किया वह सांप्रदायिक विभाजन था। और इस विभाजन को किसने किया था? जेम्स मिल ने किया था। इसको नोट कर लीजिएगा, ये बहुत उपयोगी है, इसको पूछा भी है कई बार। जेम्स मिल ने किया था। यह ब्रिटिश चिंतक है, ब्रिटिश एक तरीके से दार्शनिक है जेम्स मिल, ये उपयोगितावादी दार्शनिक है, इसी ने किया था, ये सांप्रदायिक विभाजन किया था। विचार पर आधारित था कि शासकों का धर्म एकमात्र महत्वपूर्ण ऐतिहासिक परिवर्तन होता है और अर्थव्यवस्था, समाज, संस्कृति में कोई भी महत्वपूर्ण बदलाव नहीं आता है। इस दृष्टिकोण में इस उपमहाद्वीप की अपार, इस महाद्वीप की अपार विविधता की उपेक्षा हो जाती है। जैसे मान लीजिए कि भारत में इसके पूर्व यानी प्राचीन काल या मध्यकाल और अगर आधुनिक काल में देखें तो जैसे ये सांस्कृतिक विविधता वाला देश रहा है और आधुनिक भारत के जो शासक भारत में स्थापित हुए, जैसे अंग्रेज हुए, जैसे अन्य लोग हुए, तो जो भारत की संस्कृति है उसको कहीं ना कहीं उन लोगों ने नष्ट करने का काम किया। तो ये जो विविधता वाली संस्कृति है उसको नष्ट करके उन्होंने अपनी संस्कृति को भारत में स्थापित किया। ये एक परिवर्तन का द्योतक है, यही बात यहाँ पे कही जा रही। इस काल को, इस काल विभाजन को आज बहुत कम इतिहासकार ही स्वीकार करते हैं। अधिकतर इतिहासकार आर्थिक तथा सामाजिक कारकों के आधार पर ही अतीत के विभिन्न कालखंडों की विशेषताएं तय करते हैं। जो अधिकतर इतिहासकार हैं वो अर्थ के आधार पर या सामाजिक गतिविधि के आधार पर ही इतिहास का विभाजन करते हैं। पिछले साल आपने जो इतिहास पढ़े थे उसमें प्राचीन समाजों के कई प्रकारों का समावेश था। पिछले साल यानी प्राचीन काल में जो आपने इतिहास पढ़ा था उसमें आप लोगों ने शिकारी यानी जो मनुष्य था वो शिकारी प्रवृत्ति का था। प्रारंभिक दौर के कृषि कर्मी कैसे थे ये भी पढ़ा, शहरों और गांवों के निवासियों को पढ़ा, प्रारंभिक दौर के राज्यों को पढ़ा और कई प्रकार के इस समय साम्राज्यों को पढ़ा, जैसे मौर्य साम्राज्य, जैसे गुप्त साम्राज्य। इस साल आप जो इतिहास पढ़ेंगे उसे प्रायः मध्यकालीन इतिहास कहा जाएगा। पिछले साल में जो इतिहास पढ़ा वो प्राचीन भारत का इतिहास था, लेकिन इस साल यानी अब जो इतिहास पढ़ेंगे उसे मध्यकालीन भारतीय इतिहास के नाम से जाना जाएगा, जिसका अध्ययन आप लोग कर रहे हैं।
इसमें आपको कृषक समाजों के विस्तार का अध्ययन करना है, क्षेत्रीय और साम्राज्यिक राज्यों का अध्ययन करना है, इनके उदय को देखना है। कभी कभी ग्रामवासियों और वनवासियों का भी अध्ययन आपको करना है। प्रधान धर्मों का अध्ययन आपको करना है। इस समय के जो प्रधान धर्म है, जैसे शैव है, वैष्णव है, हिंदू धर्म है, इस्लाम है, उसका भी अध्ययन आपको करना है, इस्लाम है। और आखिर में चल के यूरोप से तमाम सारे व्यापारी आए तो ईसाई धर्म का भी अध्ययन आपको करना है। अध्ययन नहीं करना है लेकिन शुरुआत तो हो ही जाएगी ना। भारत के इतिहास के ये हजार साल अनेक बदलावों के साक्षी रहे हैं। ये जो हजार साल आए सात सौ से सत्रह सौ सत्तावन तक, ये अनेक परिवर्तन का द्योतक है। सोलहवीं और अठारहवीं शताब्दी आठवीं और ग्यारहवीं शताब्दी से काफी भिन्न थी। जो आपकी सोलहवीं शताब्दी है, जो अठारहवीं शताब्दी है, यह आठवीं और ग्यारहवीं शताब्दी से काफी अलग है, काफी जुदा है, काफी परिवर्तन है इसमें। इसलिए इसे सारे काल को एक ऐतिहासिक इकाई के रूप में देखना समस्याओं से खाली नहीं है। फिर मध्यकाल की तुलना प्रायः आधुनिक काल से की जाती है। मध्यकाल की तुलना आधुनिक काल से की जाती है। आधुनिकता के साथ भौतिक उन्नति और बौद्धिक प्रगति का भाव जुड़ा हुआ है, क्योंकि जो मध्यकाल है, मध्यकाल में भी आप लोग देखेंगे कई प्रकार के विकास हुए स्थापत्य के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में। तो यह जो उन्नति हुई, इसी परिप्रेक्ष्य में मध्यकाल को आधुनिक काल कहा जा रहा है। इससे आशय यह निकलता है कि मध्यकाल रूढ़िवादी था और उस दौरान कोई परिवर्तन हुआ ही नहीं, लेकिन हम जानते हैं कि ऐसा नहीं था। ऐसा नहीं था कि कोई परिवर्तन ही नहीं हुआ, हुआ। इन हजार वर्षों के दौरान इस उपमहाद्वीप के समाजों में प्रायः परिवर्तन होते रहे। कई क्षेत्रों की अर्थव्यवस्था तो इतनी समृद्ध हो गई कि यूरोप की व्यापारिक कंपनियों को भी आकर्षित करती थी अर्थव्यवस्था, तभी तो आए यूरोपीय व्यापारी। तो इसका मतलब मध्यकाल के लोग ही आधुनिक थे, मजबूत स्थिति में थे। इस पुस्तक को पढ़ते समय आप परिवर्तन के चिन्हों तथा यहाँ सक्रिय ऐतिहासिक प्रक्रियाओं पर ध्यान देते चलें और जब भी संभव हो इस पुस्तक में आप जो पढ़ रहे हैं उसकी तुलना आप पिछले वर्ष में पढ़ी हुई बातों से करते चलें। जहां भी संभव हो यह देखें कि कहां बदलाव हुआ है, कहां परिवर्तन हुआ है। अपने आसपास की दुनिया पर नजर डालकर भी यह देखें और भी क्या कुछ बदला है, क्या वैसा ही रहा है। इसका मतलब इस इतिहास का यानी मध्यकालीन इतिहास का जब अध्ययन आप लोग कर रहे हैं तो यह भी देखें कि जो आधुनिक काल का यानी अंग्रेजों के समय काल का अध्ययन किया था उस समय की सांस्कृतिक स्थिति क्या थी, आर्थिक क्या थी, प्रशासनिक क्या थी, और इसकी तुलना वर्तमान से भी करते चलें।
तभी तो आप कल्पनाशील होंगे, एक्टिव होंगे, तभी तो आप एफर्ट करेंगे, तभी तो ये मन आपका जो है वो क्या होगा, एक्टिव होगा, तभी तो आप में यह चीजें घर कर जाएंगी, बस जाएंगी, तभी तो नहीं भूलेंगी। यह आपकी एनसीईआरटी कह रही है, तो आप करना शुरू कर दीजिए इसको। तो एक तरीके से ये जो आपका पहला अध्याय रहा, यह आप लोगों के बीच में क्या रहा, यह आप लोगों के बीच में समाप्त रहा। इस परिप्रेक्ष्य में आप लोग इस क्लास में शामिल हुए, आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। अगला भाग आप लोगों के बीच में निरंतर आता रहेगा, आपको अब इंतजार नहीं करना पड़ रहा है। एक एनसीईआरटी, आधुनिक भारत की एनसीईआरटी का हमने अध्ययन किया कक्षा आठ की। अब आप लोगों के बीच में मध्यकालीन भारतीय इतिहास की एनसीईआरटी है, कक्षा सात की एनसीईआरटी है। इसका पहला टॉपिक आप लोगों के बीच में आ गया है। निरंतर आप लोगों के बीच में दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां और अंतिम टॉपिक दसवें के रूप में आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को। Thank you.